वॉलेट जिसका भी है यार रख लो। बीस रुपए, पांच रुपए, पचास रुपए। ड्राइविंग लाइसेंस है इसमें। नवनीत अग्रवाल रखो बाबा, ये ले बाबा, सर को दे देना। अरे लेना सर को दे देना, नवनीत सर को। नित खैर मंगा सोहणिया मैं तेरी, दुआ ना कोई होर मंगदा। चलो भाई आ जाओ, आ जाइए गाइज, आप सभी का स्वागत है गाइज। कॉन्ट्रैक्ट एक्ट समझना है, आ जाओ पढ़ा दूंगा, आ जाओ पढ़ा दूंगा। एसबीसी में एग्जेम्पशन चाहिए, आ जाओ दिला दूंगा। मंत्रों से बढ़ के तेरा नाम, जय श्री राम जय श्री राम जय श्री राम राजा राम। आइए brother from another mother, mother brother आइए, आ जाओ mother brother, brother from another mother, आ जाओ आ जाओ। इश्क दी फकीरी। कहां थे गाइस हम, कहां थे गाइस, गाइस कहां थे गाइस, बोलो यार गाइस यार। लिंक चली गई क्या? देखो आपके ग्रुप्स में लिंक आई क्या? हाँ लिंक आई आपके ग्रुप्स में गाइज, बोलो गाइज। हाँ गाइज देखो यार गाइज आई क्या गाइज? जेआईजीएल में इश्क दी फकीरी, अरे नहीं आई है यार, क्या कर रहा है?
तेरी निगाहों के करीब से गई जिंदगी, तेरी है ये सांसें, ना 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 करूं अब तो बिन तेरे, बिन तेरे, बिन तेरे। कोई कलेश है हवाओं में बिन तेरे, बिन तेरे, बिन तेरे, बिन तेरे। कोई कलेश है हवाओं में बिन तेरे। चलिए भाई आ जाइए, नमस्ते, सत श्री अकाल, कैसे हो? आ जाइए पीपल, आ जाओ भाई, शुरू कर रहे हैं। आओ माय स्वीटी क्यूटी पाई, आओ स्वीटी क्यूटी पाई, आ जाओ। चलो ओए सुनेंगे ध्यान से। तो लास्ट लेक्चर में जो पढ़ लिया था सर, मैंने पहले वाले कुछ लेक्चर करने हैं जो ऐप से करने हैं, बट ओपन नहीं हो रहे, क्या करूं, ऑफिस में कॉल करूं। चलो कल हमने एक पहला लेक्चर किया था, कौन सा कौन सा किया था? कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का पहला लेक्चर किया था, राइट। इधर जगह है बेटा, इधर आ जाओ, हाँ आ जाओ इधर। किसको जगह नहीं मिल रही, आओ। किस किस को जगह चाहिए बताओ, आ जाओ, दिल ला दूंगा। कॉन्ट्रैक्ट एक्ट पढ़ना है, आ जाओ, पढ़ा दूंगा। जेआईजीएल में एग्जेम्पशन चाहिए, आ जाओ, दिल ला दूंगा, आ जाओ। बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड चाहिए, वो नहीं पटवाऊंगा। बैठो भाई, सब बैठ गए हैं, सबकी जगह व्यवस्थित, सबने टिका ली अपनी अपनी। क्यों भाई, सबने टिका ली है ना? देखो लाइफ में टिकाना इंपॉर्टेंट है। देखो भाई इधर एक जगह है, लास्ट में चार ठुस ठुस के बैठे हैं, इधर आ जाओ, यहाँ एक जगह है भाई, आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, बिठा दूंगा, आ जाओ यार, आ जाओ डार्लिंग। क्या क्या हो गया? ये देखो हमारी क्लास ऑनलाइन वाले बच्चों को दिखाते हैं, देखो कमरा किधर है इसका कमरा, इसका कमरा किधर गया? ये है कमरा। आइए आ जाओ आ जाओ आ जाओ, दिखा दूंगा। <laughs> मेरा मतलब है लेक्चर। तुमने क्या सोचा? ये देखो भाई, ये हमारे हमारे होनहार होनहार एक से बढ़ के एक गधे लोग देखो, सब देख सकते हो आप, एक से बढ़ के एक है जो खड़ा है, महागधा है। <coughs> सबसे सरदार है वो सबका, गधों का सरदार, देख सकते हैं दोस्तों आप। चलो भाई शुरू करें। चलो, भारत माता की जिंदगी जब तक रहेगी फुर्सत ना होगी काम से, कुछ समय ऐसा निकालो प्रेम कर लो प्रभु श्री राम से, जय जय श्री राम। चलो भाई आइए जी शुरू करते हैं। लेट्स गो पीपल। आइए बड़ी ब्रदर फ्रॉम अनदर मदर, आ जाओ शुरू कर रहे हैं। गाइस हमने लास्ट लेक्चर में क्या पढ़ा था? जय जल पढ़ा था। वाओ वाओ, होनहार लड़की है यार तू तो यार, जय जल पढ़ा था यार, सीरियसली ना। चलो भाई आ जाइए। नित खैर मंगा सोहणिया मैं तेरी दुआ ना कोई होर मंगदा। चलो जी आ जाओ। चलो जी शुरू कर रहे हैं। गाइस हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ लिया था क्या, आप जानते हैं क्या? आप जानते हैं क्या? ऑफर पढ़ लिया था और एक्सेप्टेंस पढ़ लिया था। चलो फटाफट रिवाइज कर लेते हैं। ऑफर कौन से सेक्शन में डिफाइंड है कॉन्ट्रैक्ट के? सेक्शन टू क्लॉज ए। बोलो कौन सा है बेटा? Section two clause A. Section two clause A में ऑफर है, बराबर क्या, हाँ या ना? अच्छा, ऑफर के रूल्स क्या हैं बताइए जरा। हाँ, ऑफर के रूल्स क्या हैं? It should be clear, definite, complete, final. बराबर क्या, याद आया क्या? ऑफर कम्युनिकेटेड होना चाहिए क्या? ऑफर एक्सप्रेस होना चाहिए कि इंप्लाइड भी चलेगा? दोनों ऑफर चलते हैं हमारे देश में, एक्सप्रेस भी चलेगा, इंप्लाइड भी चलेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। इधर आ जाओ ब्रदर फ्रॉम अनदर मदर, ठीक है। कैसा चलेगा ऑफर? इंप्लाइड भी चलेगा और एक्सप्रेस भी चलेगा, बराबर क्या? अच्छा दोस्तों, मेरे यारो, माय स्वीटहार्ट्स, मेरे को एक बात बताओ, ऑफर जो है, ऑफर जो है दोस्तों कितने टाइप्स के होते हैं?
ऑफर कितने टाइप्स के होते हैं? वैसे तो मेजरली दो टाइप हैं, बाकी के अलग है वो तो। मेजरली वो दो कौन से हैं? जनरल और जनरल और स्पेसिफिक। या यू आर राइट, दो प्रकार के मेन ऑफर हैं, जनरल ऑफर और स्पेसिफिक ऑफर। क्या फर्क है दोनों में? Which is given to world at large, वो कौन सा है? जनरल ऑफर। और जो एक व्यक्ति को दिया जाए वो वो होता है स्पेसिफिक ऑफर। जनरल ऑफर कौन एक्सेप्ट कर सकता है? Anyone, it can be accepted by anyone. कौन से केस में डिसाइड हुआ था? Carlill versus Carbolic Smoke Ball and Company. बराबर क्या बोलो, हाँ या ना? Lovely sweet arts, my body sweet sweet cute arts, बहुत बढ़िया। अच्छा, उसके बाद में ये बताओ दोस्तों, ऑफर जो है भाई साहब क्या कम्युनिकेटेड होना चाहिए? हंड्रेड परसेंट क्या ऑफर कम्युनिकेटेड होना चाहिए? यस और नो? तो भाई ऑफर कम्युनिकेटेड होना चाहिए। Very good. ऑफर क्या इस इंटेंशन से दिया जाता है कि सामने वाला हाँ करे? हाँ जी। क्या ऑफर में ऐसी टर्म्स हो सकती है कि आपने ना बोला तो हाँ मानेंगे, या आप चुप रहे तो हाँ मानेंगे? ऐसा हो सकता है? क्यों मर्दवान, ऐसा हो सकता है क्या? तो ऐसा नहीं हो सकता भैया, ठीक है, ओके। ऑफर क्या कंडीशनल हो सकता है? यस। अच्छा, what is counter offer? When you vary the original offer, that's a counter offer. When you vary the original offer, that becomes what? Counter offer. And counter offer से पहला वाला ऑफर क्या हो जाएगा? Lapse. As simple as that, people. अच्छा, क्रॉस ऑफर क्या होता है? Giving identical offer to each other. Giving identical offer to each other. बोलो हाँ या ना? अरे यस और नो? अरे यस और नो? और पक्का क्या? हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट। मैंने आपको बोला आप अपना घर बेचोगे, आपने कहा मोदी सर आप हमारा घर खरीदोगे। सेम ऑफर का जो सेम चीज का ऑफर है तो वो क्या है? क्रॉस ऑफर या क्रॉस ऑफर, राइट। अच्छा ओके, वंडरफुल। यहाँ पढ़ा था हमने दोस्तों, उसके बाद में हमने पढ़ा था ऑफर और इनविटेशन टू ऑफर एक ही अलग अलग है। पहले कौन सा आएगा? आपने यूनिक एकेडमी की एडवर्टीजमेंट देखी, ऑफर है कि इनविटेशन टू ऑफर है? उसको देख के आप ऑफर देने आए ना, सो पहले क्या आएगा? इनविटेशन टू ऑफर, और उसके बाद क्या आएगा? ऑफर। यस और no people? Lovely sweethearts, बहुत बढ़िया स्वीट आर्ट्स, एक नंबर स्वीट आर्ट्स। एक्सेप्टेंस हमने देखा था, कैसा हो सकता है एक्सेप्टेंस? इंप्लाइड, एक्सप्रेस या दोनों? दोनों चलता है। एक्सेप्टेंस के भी हमने रूल्स देख लिए थे खैर, कि एक्सेप्टेंस कैसा होना चाहिए, एब्सोल्यूट एंड अनक्वालिफाइड। मतलब इसका कि सामने वाले ने ऑफर दिया, आप अगर आप उसमें चेंज करोगे तो वो काउंटर ऑफर बन जाएगा, आपको एज इट इज एक्सेप्ट करना पड़ेगा, तभी वो वैलिड एक्सेप्टेंस है, otherwise it will be a counter offer, otherwise it will be what? Counter offer. Lovely sweethearts. क्या एक्सेप्टेंस भी कम्युनिकेटेड होना चाहिए? यस, हंड्रेड परसेंट। एक्सेप्टेंस कितने टाइम में करना है? विद इन टाइम बाउंड आपको एक्सेप्ट करना पड़ेगा। यस और नो?
लवली गाइस, बहुत बढ़िया गाइस। अच्छा, ऑफर कब एक्सेप्ट करेंगे? ऑफर लैप्स होने के पहले। ऑफर लैप्स होने के, रिवोक होने के पहले आपको एक्सेप्टेंस करना पड़ेगा, अदरवाइज वो एक्सेप्टेंस ही क्या जब समय निकल गया। मैंने कहा आज का दिन का ऑफर है, जो भी आज यूनिक एकेडमी एडमिशन कराएगा उसको आशीष सर अपना घर दे रहे हैं 5 करोड़ वाला। मतलब आप, आप सब वो घर पे रह सकते हो, जब आना है और लाइसेंस मिलेगा, जो करना है करो। आशीष सर कह रहे हैं पुणे में घर चाहिए, आ जाओ, दिल ला दूंगा। कौन बोल रहे हैं हमारे? आशीष सर। आ जाओ दिल ला दूंगा कह रहे हैं सर हमारे। सब पास में है वहां से, और नजारा उनके घर से ऐसा दिखता है, हाय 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 आय हाय हाय। दूरबीन भी ले ली है सर ने, क्या है 25वें माले पे है, सामने भी एक बिल्डिंग है सर, दूरबीन से दूसरों की, समझ रहे हो, समझ रहे हो, समझ रहे हो, नहीं समझ रहे हो, पोगो देखो। अच्छा, क्या खामोशी को हम एक्सेप्टेंस समझेंगे? खामोशी को क्या समझे? खामोशी को खामोशी समझो, ना हाँ समझो ना ना समझो। कांग्रेट्स टू you, congrats यार, इतनी बड़ी गुड न्यूज है यार। क्या गुड न्यूज है यार, सब कांग्रेट्स करो मैडम को, कांग्रेट्स। ऑनलाइन वालों को भी दिखा देते हैं, ये देखो ये गुड न्यूज आई है guys, guys we have a good news guys, we have a good news guys, congrats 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 to you, congrats. हाँ थोड़ा अरे <laughs> चलो ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं, अभी ध्यान देना आ जाओ। सो नाउ खामोशी को हम क्या समझे, हाँ समझे या ना समझे? कुछ भी नहीं समझो भाई, कुछ नहीं समझो खामोशी को, हाँ या ना? अच्छा, एक्सेप्टेंस मेरे को बताओ कौन करता है, ऑफरर की ऑफरी? ऑफरर की ऑफरी? ऑफरी करता है ना, ऑफरर तो ऑफर देता है और ऑफर जिसको मिलता है वो है ऑफरी, वो एक्सेप्टेंस देता है। यस और नो पीपल? यहां तक हमने पढ़ लिया था ना जाने मन, इसके आगे बढ़ना है ना। चलो भाई इसके आगे बढ़ते हैं, चीजों को आगे बढ़ाते हैं और अच्छी वाली प्यारी वाली नन्ही मुन्नी वाली बातें करते हैं और कॉन्ट्रैक्ट का आज बहुत सारा बेसिक्स का पार्ट खत्म करते हैं। चलो here we go now. सबसे पहले आता है ऑफर एक्सेप्टेंस के बाद में अग्रीमेंट। जितना मैं बता रहा हूं उसी को पढ़ना है, जैसे मैं बता रहा हूं वैसे ही करना है, ज्यादा अपना दिमाग ज्यादा चलाना नहीं है। इसके हैंड रिटन नोट्स आपको मिल जाएंगे ना, तो वहीं से पढ़ लेना, मैं ये चैप्टर खत्म होते ही भिजवा दूंगा, ठीक है, ओके। चलो here we go. Agreement, agreement defined है दोस्तों सेक्शन 2 क्लॉज ई में। बोलो कहां पे बेटा? सेक्शन 2 क्लॉज ई। फिर से बोलो कहां पे बेटा? बोलो अग्रीमेंट कहां पे डिफाइंड है, जल्दी बताओ कहां डिफाइंड है अग्रीमेंट? बच्चे कह रहे हैं पर कॉन्ग्रेचुलेशंस क्यों किए समझ नहीं आ रहा है।
इसमें नहीं यार, ये बता देना चाहिए। गुड न्यूज है। गुड न्यूज का मतलब क्या होता है? <laughs> क्या होता है गुड न्यूज मतलब? खुशखबरी। और खुशखबरी मतलब कब आती है? <laughs> वो कह रही है नौ महीने बाद आती है, ऐसा तो बस वही वाली न्यूज है, है ना। चलो आइए अग्रीमेंट किसकी बात करते हैं दोस्तों? अग्रीमेंट। आ जाओ। अग्रीमेंट क्या है? अग्रीमेंट डिफाइंड है दोस्तों सेक्शन टू क्लॉज ई में। कहां डिफाइंड है? सेक्शन टू क्लॉज ई। फिर से बताओ कहां डिफाइंड है? Section two clause E. It's not agreement, it's agreement. What? Not agreement, agreement. क्या है बेटा? इसका सेक्शन भी कौन सा है? सेक्शन टू क्लॉज ई। ठीक है, अभी ध्यान देना, अग्रीमेंट क्या है? एवरी प्रॉमिस। ओए आप में से कौन बताएगा प्रॉमिस क्या था? प्रॉमिस क्या था? A proposal when accepted becomes a promise. बहुत बढ़िया आपने बोला, very good. A proposal when accepted becomes a promise. कौन से सेक्शन में लिखा है? Section two clause B is the right answer. B acceptance का भी सेक्शन टू क्लॉज बी है, प्रॉमिस का भी सेक्शन टू क्लॉज बी है। सेक्शन टू क्लॉज बी एक्सेप्टेंस में भी यही कहता है, person to whom proposal is made signifies his assent is he said to make a acceptance, की भाई उसने एक्सेप्ट कर लिया जब हाँ कह दिया। और proposal when accepted becomes a promise. आपने मेरे से कुछ ऑफर किया, मैंने एक्सेप्ट कर दिया, तो वो क्या है बेटा? प्रॉमिस। बहुत सिंपल सा उदाहरण देता हूं आपको। आप एक समोसा शॉप में गए, आपने कहा भैया मुझे दस समोसे चाहिए, भैया ने कहा दे दूंगा, भैया ने कहा दे दूंगा, क्या कहा भैया ने? दे दूंगा। आपको दस समोसे चाहिए, आज जाओ दिला दूंगा। किसने बोला? भैया ने। किसने बोला बेटा? भैया ने। आपने बोला ठीक है। अब भैया ने बोला बेटा इसके दो सौ रुपए लगेंगे। कितने लगेंगे? आपने बोला आपको दो सौ रुपए चाहिए, आज जाओ दे दूंगा। अब मेरे को तो यहां पे प्रॉमिस कितने हैं, एक है कि दो है? प्रॉमिस कितने हैं बताओ, एक प्रॉमिस है कि दो प्रॉमिस है? यहां पे दो प्रॉमिस है। एक प्रॉमिस है समोसा देगा वो, और एक प्रॉमिस है हम पैसा देंगे, बराबर है ना? कितने प्रॉमिस हो गए? दो प्रॉमिस हो गए। इसलिए अग्रीमेंट की डेफिनेशन आप ध्यान से देखो क्या कहता है, एवरी प्रॉमिस, हर वादा या बहुत सारे वादे, ऐसा भी हो सकता है एक ही कॉन्ट्रैक्ट में बहुत सारे वादे हो, मैं ये भी करूंगा वो भी करूंगा ऐसा भी करूंगा वैसा भी करूंगा, हाँ या ना? तो एक वादा या एक से ज्यादा वादे, मतलब every promise and every set of promises forming consideration for each other. बोलिए क्या बेटा? Forming consideration for each other. फिर से बोलिए क्या है बच्चा? Forming consideration for each other. फिर से बोलो क्या है राजा? Forming consideration for each other. फिर से बोलिए क्या है?
ठीक है सर, किस ग्रुप में भिजवाते हो सर? ऑफर वाले ग्रुप में नहीं आता। क्या नहीं आता? लिंक नहीं आता ऑफर वाले ग्रुप में? मतलब मैं ऑफिस में बोलता हूं बच्चा। सर प्री प्रोफेशनल बैच कब से स्टार्ट करोगे बताओ मोदी सर? मीतू कुमारी, हाँ बेटा उसका अनाउंसमेंट आएगा, पढ़ ले पहले। अग्रीमेंट क्या है जल्दी बोलो, क्या है agreement? Every promise and every set of promises forming consideration for each other. फिर से बोलो क्या? Every promise and every set of promises forming consideration for each other. फिर से बोलो क्या है? Set of promises forming consideration for each other. Kishore, जो भी नए बच्चों के एडमिशन हो रहे हैं ओल्ड सिलेबस वाले, वो जिस ग्रुप में एडिट, कौन से ग्रुप में ऐड हो रहे हैं वो, तो उसमें लिंक नहीं जा रही है शायद। हाँ भिजवाओ भाई उसमें। तो ऐसे कितने ग्रुप बने हैं? एक में सब आ गए? कैसे पॉसिबल है? अच्छा ठीक है, तो उसमें देख लिंक नहीं गई है शायद, भिजवाओ यार, उसमें गई है क्या? ठीक है, और देख कोई तो ग्रुप है बोल रहे हैं ऑफर वाला, उसमें ग्रुप में लिंक नहीं आई है, चेक करना एक बार। हाँ चलिए भाई, हाँ जी। अच्छा अग्रीमेंट, ओए ध्यान दो प्लीज। कंसीडरेशन का मतलब क्या है जल्दी से बताओ अभी। What do you mean by consideration? जल्दी बताओ कंसीडरेशन का मतलब क्या? कंसीडरेशन को हम कहते हैं क्विड प्रो क्यो। क्या कहते हैं बच्चा? क्विड प्रो क्यो। क्या होता है बच्चा क्विड प्रो क्यो का मतलब? क्विड प्रो क्यो का मतलब क्या होता है बताओ जरा। तो क्विड प्रो क्यो का मतलब होता है something in return. Absolutely correct. Quid pro quo का मतलब क्या होता है फिर से बताओ एक बारी। इसे हम कहते हैं क्विड प्रो क्यो, और इसे ही हम क्या कहते हैं? Something in return. मतलब भाई मैंने आपको कुछ वादा किया है, आप भी मेरे को अपने साइड से वादा कर रहे हो, तो यही क्या है? कंसीडरेशन। लाइक like, आपने यूनिक एकेडमी में फीस भरी है, वो हमारे लिए कंसीडरेशन है। हम आपको पढ़ा रहे हैं, वो आपके लिए कंसीडरेशन है। आप कपड़े लेने गए, आपको कपड़े मिले, वो आपके लिए कंसीडरेशन है। दुकानदार को पैसे मिले, वो उसके लिए कंसीडरेशन है। आप ट्रेन में ट्रेवल करते हो, आपको सर्विस मिल रही है, आपके लिए कंसीडरेशन है। ट्रेन वालों को पैसे मिल गए, उनके लिए कंसीडरेशन है। आप हेयर कट कराने गए, आपको सर्विस मिली, आपके लिए कंसीडरेशन है। उनको पैसे मिले, उनके लिए कंसीडरेशन है। तो हमेशा प्यार और कंसीडरेशन कैसा होना चाहिए? एक तरफा की दो तरफा? प्यार और कंसीडरेशन कैसा होना चाहिए? एक तरफा की दो तरफा? एक तरफे में वैलिड कंसीडरेशन नहीं होगा। कैसे होने चाहिए कंसीडरेशन? दो तरफा। तो अग्रीमेंट क्या है एक बार जल्दी से बोलो, क्या है बेटा agreement? Every promise and every set of promise forming consideration for each other. फिर से बोलो, every promise and every set of promise forming consideration for each other. फिर से बोलो, every promise and every set of promise. फिर से बताओ, Every promise and every set of promise forming consideration for each other. बहुत बढ़िया। लेकिन हम अग्रीमेंट पढ़ने आए हैं कि कॉन्ट्रैक्ट पढ़ने आए हैं? अग्रीमेंट पढ़ने आए हैं कि कॉन्ट्रैक्ट पढ़ने आए हैं? तो हम तो कॉन्ट्रैक्ट पढ़ने आए हैं, ये अग्रीमेंट क्या कर रहा है यहाँ पे? ध्यान देना दोस्त, मेरी जान बनारस की पान, जाने मन जाने जान, सुनना। मैंने आपको बोला, तुमने मेरी छींक मार दी है, अभी ध्यान देना, आ जाओ सभी लोग। मैंने आपको बोला भाई सभी लोग सुनो, मेरी शादी है, सभी लोग को आना है मेरी शादी में, ठीक है? सभी लोग पक्का आना, कल रात को आठ बजे मेरी शादी है, सब लोग आना, ठीक है? बालाघाट नहीं, पुणे में ही है, सब लोग आना, घर से डब्बा लेके, घर से खाली डब्बा लेके, खाना जो खाओगे और लेके जाना घर, घर वालों के लिए भी। ऐसा क्या गलत समझते हो यार, ठीक है? घर वालों को भी लेके आना, सब पूरे गांव को लेके आना, कोई दिक्कत नहीं। कल कितने बजे है? आठ बजे है। सभी आओगे ना? सबने हाँ बोल दिया। अब मान लो से फॉर एग्जाम्पल यार कि आप लोग नहीं आए, है ना, तो क्या मैं आप पे केस कर सकता हूं? क्यों नहीं? क्यों नहीं कर सकता? क्योंकि इसलिए नहीं कर सकता क्योंकि ये सोशल अग्रीमेंट है। कौन सा अग्रीमेंट है राजा? Social agreement. ये एक सोशल अग्रीमेंट है। देखो अग्रीमेंट तो है, लेकिन हमें अग्रीमेंट नहीं देखना, हमें देखना है कॉन्ट्रैक्ट। देखो मान लो अब एक लड़की है, वो कहती है जानू तुम आज रात को मेरे लिए दो बजे तक जगोगे क्या? मैं कहा जरूर। मैं क्या कहा? जरूर, दो बजे तक जरूर जगूंगा। वो कह रही है मैं गरबा खेलने जा रही हूँ, दो बजे तक जगना मेरे लिए, मैं खेल के जैसे ही आऊंगी फिर तुम्हारे साथ खेल, मेरा मतलब है कि तुम्हारे साथ में बात करूंगी। क्या करूंगी? तुम्हारे साथ में बात करूंगी। मैं कहा जरूर जगूंगा तुम्हारे लिए बेबी, will miss you, अच्छे से गरबा खेलना बाबू। मैंने बोल दिया उसको। अब मैं एक बजे सो गया, दो से चार के बीच में उसके आए एक सौ मिस कॉल। कितने मिस कॉल? सौ मिस कॉल। सुबह सुबह वो पहुंच गई कोर्ट। क्या कह रही है कोर्ट को? इसने बोला था दो बजे तक जगेगा, ये जगह नहीं है, मेरे को कॉम्पनसेशन चाहिए। मिलेगा नहीं मिलेगा? अच्छा, कोर्ट केस एक्सेप्ट करेगी नहीं करेगी? कोर्ट क्यों एक्सेप्ट नहीं करेगी? बिकॉज ये कॉन्ट्रैक्ट ही वैलिड नहीं है। मतलब मामला किसी भी कोर्ट में तब जाता है जब कोई कॉन्ट्रैक्ट वैलिड हो। अब तुम आलतू फालतू रीजन के लिए तो जा नहीं सकते ना। मैंने तुम्हें बोला अच्छे से पढ़ो, तुम नहीं पढ़े, क्या मैं तुम पे केस कर सकता हूं? नहीं कर सकता भाई। अच्छा मान लो से फॉर एग्जाम्पल आपने कहा था मोदी सर हमारे घर आना खाना खाने, मैंने कहा जरूर आऊंगा, मैं नहीं आया, केस कर सकते हो मेरे पे? भाई बात याद, याद रखना, कोई भी कॉन्ट्रैक्ट जब तक वैलिड ना हो उसका मामला कोर्ट में जा ही नहीं सकता। बचपन से हम पढ़ते आ रहे हैं, एक बहुत एक बड़ी सी चीज है void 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 void. Void का मतलब क्या है साला? ये वॉइड का एक ही मतलब है कि कोर्ट नहीं जा सकते, और कोई मतलब नहीं है वॉइड का। वॉइड का मतलब क्या है?
कोर्ट नहीं जा सकते। कोर्ट कहता है वॉइड वाले मामले मेरे पास मत लाओ, तुम जानो तुम्हारा काम जाने। कोर्ट क्या कहता है? तुम जानो। पापा की परी थी, कहती है उड़ के बताऊंगी, दो सौ रुपए दे दो। कितने रुपए दे दो? दो सौ रुपए दे दो। पापा की परी कहती है उड़ के बताऊंगी। हमने दो सौ दे दिए, उड़ी नहीं वो। हमने उसको बोले भी इत्तू बित्तू झिम पतूता, उड़ी नहीं वो, उड़ी नहीं वो, उड़ी नहीं वो। देखा है आपने सोनपरी? देखा है क्या? बचपन में बहुत देखा है मैंने सोनपरी। मेरे जमाने में जब मैं छोटा था तो क्या चलता था पता है? नॉडी ऑसवाल्ड। आ गया नॉडी, नॉडी खुल के बोलो hurray. Have you seen Noddy Oswald? देखा है आप लोगों ने? तो आप तो मेरे बराबर हुए फिर। तुम्हारे जमाने में तो डोरेमोन है ना बे। मैं हूं डोरेमोन, तुम तो ये वाले जमाने के हो ना भाई। क्यों? शिनचैन, शिनचैन। चलो एनीवे आ जाओ। हाँ जी, अभी ध्यान देना, ओए ध्यान दो प्लीज एवरीवन। बड़ी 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 बड़ी, ओए कॉन्ट्रैक्ट जब तक वैलिड ना हो क्या कोर्ट जा सकते हो? तो इतनी सी बात बताओ, कॉन्ट्रैक्ट जब तक वैलिड ना हो क्या कोर्ट जा सकते हो? बस यही समझाने की कोशिश कर रहा हूं। दिमाग पहले माइंड में क्लियर फिट कर लो, कोर्ट तभी जा सकते हैं जब कॉन्ट्रैक्ट वैलिड हो। वॉइड मामलों के लिए कोर्ट जाना अलाउड नहीं है। कोर्ट बोलेगी पलटो, झुको और निकलो। झुका के क्यों? शटर थोड़ा डाउन है तो कोर्ट क्या बोलेगी? पलटो, झुको और निकलो। मामला कोर्ट में तभी जाएगा जब कोई वैलिड मामला है। तुम ये फर्जी मामलों के लिए कोर्ट के पास जाओगे, कोर्ट बोलेगी निकलो यहां से। अच्छा मान लीजिए से फॉर एग्जांपल आपने, मैंने आपको बोला टाइगर श्रॉफ का मर्डर करो, पचास लाख रुपए देता हूं। टाइगर श्रॉफ का मर्डर करो, कितने रुपए देता हूं? पचास लाख। तुमने मेरे से पचास लाख ले लिया और टाइगर श्रॉफ का मर्डर भी नहीं किया। क्या मैं जज साहब के पास जाऊं? जज साहब पचास लाख दिया था मर्डर करने के लिए, मर्डर नहीं किया इन्होंने, पकड़ो सालों को। जज साहब आरती उतारेंगे मेरी? पहले तो मेरी बैंड बजा देंगे वो। अरे यस और नो? भाई साहब कोर्ट में वैलिड मामले जाएंगे, कोर्ट ऐसे मामले ही एक्सेप्ट करेगा जो वैलिड कॉन्ट्रैक्ट है, बाकी के कोई मामले कोर्ट एक्सेप्ट नहीं करेगा। पहले तो ये बात दिमाग में फिट कर लो। मान लो अब ये जानना जरूरी है ना कि कौन से कॉन्ट्रैक्ट वैलिड है, तो आइए कॉन्ट्रैक्ट को पढ़ते हैं तो वहां से क्लियर हो जाएगा कि कौन से कॉन्ट्रैक्ट वैलिड है। हियर वी गो पीपल, ध्यान से सुनना पीपल, कौन से कॉन्ट्रैक्ट वैलिड है पीपल। आइए देखते हैं पीपल, माय बड़ी बाबू सोना जानू। हथौड़ी हथौड़ी ये है हमारा यार, हंसता और हंसाता है। एक मिनट रुक जाओ।
एक मिनट रुक जाना, जाने जाना, एक मिनट रुक जाना, जाने जाना, रुक जाना नहीं तू कभी हार के। हाँ जी आ जाओ, चलो बाबू आ जाओ, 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 आ जाओ। हाँ जी भाई, कॉन्ट्रैक्ट की डेफिनेशन कौन बताएगा आप में से? What do you mean by valid contract? बोलो वैलिड कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है, कौन बताएगा? जल्दी बोलो, वैलिड कॉन्ट्रैक्ट कहां डिफाइंड है? तो भाई साहब वैलिड कॉन्ट्रैक्ट डिफाइंड है सेक्शन टू क्लॉज एच। क्या है वैलिड कॉन्ट्रैक्ट, कौन बताएगा? An agreement enforceable by an agreement enforceable by law. फिर से बोलो क्या है बेटा valid contract? An agreement enforceable by law. फिर से बोलो क्या? An agreement enforceable by law. फिर से बोलो क्या? An agreement enforceable by law. ये इसका मतलब है कॉन्ट्रैक्ट में दो चीजें हैं। बोलो कौन सी दो चीजें हैं? अग्रीमेंट्स और साथ में एनफोर्सिएबिलिटी। मतलब अग्रीमेंट मतलब ऑफर और एक्सेप्टेंस है, और एनफोर्सिबिलिटी मतलब कि कोर्ट ने वो मामला लेना चाहिए, कोर्ट ने वो मामला लेना चाहिए, उसे ही कहते हैं एनफोर्सिबिलिटी। लेकिन कोर्ट कब लेगा, अब उसके रूल्स पढ़ते हैं, आ जाओ। कोर्ट कब लेगा? तो जब सारे असेंशियल्स प्रेजेंट होंगे वैलिड कॉन्ट्रैक्ट के, तब कोर्ट वो मामला लेगा। कौन से हैं? पहले तो एक वैलिड ऑफर और एक्सेप्टेंस होना चाहिए। पहली चीज कॉन्ट्रैक्ट होने के लिए पहली चीज क्या चाहिए? एक वैलिड ऑफर और एक्सेप्टेंस। बोलो क्या चाहिए बेटा? पहला एक वैलिड ऑफर और एक्सेप्टेंस। फिर सुनो, पहली चीज क्या चाहिए बच्चा? एक वैलिड ऑफर और एक्सेप्टेंस। एक वैलिड ऑफर या एक्सेप्टेंस, ये पहली चीज तो ये है भाईजान। नेक्स्ट है intention to create legal relationship होना चाहिए। बोलो क्या होना चाहिए बेटा? Intention to create legal relationship. Social agreement, domestic agreement नहीं चलेंगे बाबू, ऐसा नहीं चलेगा। जैसे राम ने शाम को इनवाइट किया मेरे घर डिनर पे आना, खाना खाने, मेरी बीवी ने बच खाना बनाई है, शाम ने एक्सेप्ट तो किया लेकिन आया नहीं, क्या शाम पे केस हो सकता है? नो, बिकॉज ये क्या है, एक सोशल अग्रीमेंट है। क्या बाबू, एक सोशल अग्रीमेंट है। वैसे ही एक केस है, मैंने आपको कल भी उसके बारे में बताया था। केस कौन सा था? केस कौन सा था जानू? बल्फर वर्सेस, याद आएगा कौन सा केस था? बल्फर वर्सेस, कौन सा केस था बल्फर वर्सेस बल्फर, कौन बताएगा आप में से? कि एक हस्बैंड था, देखिए मैंने बताया था आपको, हस्बैंड था, सैलून में रहता था, बीवी को बोला महीने महीने पैसा देगा, बीवी इंग्लैंड में रहती थी। जब उसको पता चला उसकी बीवी अनफेथफुल है, बेचारा गया था देखने, बीवी से मिलने, पता चला कि बीवी तो क्या है, अनफेथफुल, विश्वासघात की है, धोखा करी है उसके साथ में, ठीक है। पति कहीं दूर था तो बीवी ने किसी और के साथ में सो बैड। पति बेचारा कहीं और मैराथन ले रहा था, ये कहीं और मैराथन चल रहे थे इसके, ठीक है। तो भाई दोनों के साथ क्या हुआ, गलत हो गया। अब ऐसे केस में ये एक डोमेस्टिक अग्रीमेंट है, क्या है बेटा ये? Domestic agreement. इसमें माना जाएगा ये कॉन्ट्रैक्ट नहीं है। मतलब एनीवे मैंने बताया कि कॉन्ट्रैक्ट वही वैलिड है जिसमें intention to create legal relationship है। बोलो क्या है बेटा, जिसमें intention to create legal relationship. किसमें माना जाएगा intention to create legal relationship है? कल बताया था बिजनेस अग्रीमेंट में। जो सोशल अग्रीमेंट है, घरेलू अग्रीमेंट है, डोमेस्टिक अग्रीमेंट है, उसमें एनीवे मानते हैं हम कि intention to create legal relationship है ही नहीं। उसमें एनीवे यही मान के चलते हैं कि intention to create legal relationship तो है ही नहीं, उसमें तो यही मान के चलते हैं, ठीक है। घरेलू अग्रीमेंट है यार, मम्मी पापा के साथ, मम्मी ने बोला बेटा cseet पास हो गया तो कार दिलाऊंगी, तुम पास हो गए, मम्मा ने छोटी कार दे दी, वो पीछे करो आगे दौड़ रही है। क्या केस हो सकता है मम्मा पे? है भाई, मम्मा पे केस हो सकता है क्या? क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि घरेलू अग्रीमेंट है यार। पापा ने बोला बेटा एग्जीक्यूटिव पास कर ले बेटा, तो जो उससे शादी करने बोलेगी तेरे को उससे शादी कराऊंगा, तेरी लव मैरिज करवाऊंगा बेटा, तुमने पसंद करके लाया कोई तो गांवटी लड़का। किसका फोन आ रहा है? एक मिनट। हेलो, हाँ हाँ बेटा लेक्चर में हूं मैं, लेक्चर में। पता नहीं यार मेरा पर्सनल नंबर बच्चों के पास कहाँ से आ गया, ये सिर्फ अर्जेंट लोगों को देख रहा है, कुछ अर्जेंसी होती है तो कहाँ से किसने लीक किया मालूम नहीं, बताओ। बड़े खतरनाक है बच्चे। अभी ध्यान देना, आ जाओ भाई। हाँ, intention to create legal relationship होना चाहिए, कुल मिला के बात यह है। नेक्स्ट है कैपेसिटी टू कॉन्ट्रैक्ट। कॉन्ट्रैक्ट कौन कर सकता है? क्या कोई भी कर सकता है क्या? कोई भी कर सकता है क्या? तो भैया पहली चीज है आप होने चाहिए मेजर। बोलो पहली चीज कौन है, आप क्या होने चाहिए? मेजर। मेजर मतलब कितने के? 18 के। 18 कितने के बेटा? 18। 18 के आप होने चाहिए, 18 इयर्स के आप होने चाहिए, तो ही आप कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हैं। भाई बहुत सिंपल सी बात है यार, देखिए you should be of 18 years for forming a valid contract, yes और नो? दो बच्चे हैं 5-5 साल के, दोनों ने एक दूसरे को बोल दिया बेबी मैं तुमते तादी तलूंदा, उसने भी बोल दी मैं तुमते तादी तलूंदी, दोनों ने वादा तल दिया एक दूसरे तो हम दोनों एक दूसरे थे तादी तलेंदे। अब मेरे को एक बात बताओ, क्या ये कॉन्ट्रैक्ट वैलिड है? क्यों भाई, क्यों वैलिड नहीं है जी? Minors agreement is void agreement. अच्छा मान लो बड़े होके कोर्ट जाएंगे तो कोर्ट क्या बोलेगा? पलटो झुको निकलो। बहुत सिंपल सी बात है। अरे देखो मान लो से फॉर एग्जांपल आपके घर एक छोटा सा बच्चा आया, 6 साल का छोटा सा बच्चा, छोटा सा बच्चा गले में चेन पहना हुआ था, तुमने बोला बाबू इधर आओ, वो तुम्हारे पास आया, तुमने बोला बाबू ये लो चॉकलेट ले लो, तुम्हारे मुंह में चॉकलेट ले लो बेटा, तो बच्चा बोला ठीक है बाबू दे दो चॉकलेट दो। अब उसने, तुमने बोले बाबू तुम्हारी चेन दोगे तो ही हम चॉकलेट देने तुम तो। वो बच्चे ने भी क्या किया, फटाफट चेन बोला निकाल लो भैया दीदी, तुमने ले लिए चेन और उसको क्या दे दिए, चॉकलेट। बच्चा थुच, बच्चा मम्मी के पास गया, मम्मी देते हो मैंने चॉकलेट लिया और बदले में तिलिप तेन देते आया, तित्ता होती आलू मैं। अब मेरे को बात बताओ, क्या ये कॉन्ट्रैक्ट वैलिड है? क्यों वैलिड नहीं है? क्योंकि तुमने जिसके साथ किया वो कौन है? Minor. Minors agreement is void agreement. तो सर बच्चा स्कूल जाता है वो कैसे कॉन्ट्रैक्ट हुआ? बाबू माइनर के बेनिफिट के लिए कॉन्ट्रैक्ट हो सकते हैं, माइनर के बेनिफिट के लिए कॉन्ट्रैक्ट हो सकते हैं, माइनर के अगेंस्ट कोई बात जाए वैसा नहीं चलेगा। माइनर तुम पे केस कर सकता है, तुम माइनर पे नहीं केस कर पाओगे for contract, for breach of contract. Breach of contract के केस में माइनर पे कभी केस नहीं हो सकता। ये डिसाइड हुआ था केस में, केस का नाम था मोहिरी बीबी वर्सेस दामोदरदास घोष। कौन सा केस था? मोहिरी बीबी वर्सेस दामोदरदास घोष। आगे पढ़ेंगे, चिंता मत करो। मोहिरी बीबी वर्सेस दामोदरदास घोष का एक केस था जिसमें डिसाइड हुआ कि minors agreement is void agreement. बोलो क्या डिसाइड हुआ बेटा? Minors agreement is void agreement. फिर चलो क्या डिसाइड हुआ राजा? Minors agreement is void agreement. फिर चलो क्या डिसाइड हुआ? Minors agreement is void agreement. फिर चलो क्या? Minors agreement is void. बहुत बढ़िया। अच्छा, कॉन्ट्रैक्ट आप तब कर सकते हैं जब आप कौन से माइंड के हो? साउंड माइंड के। कौन से माइंड के हो बताओ आप? मान लो कोई व्यक्ति नींद में, नींद में एकदम एकदम बहुत गहरी नींद में है, तुमने उसको बोला भाई तेरा फोन चाहिए, उसने बोला ले ले। तुमने बोला ये पांच रुपए दे तेरा फोन भेज दो, उसने बोला ले, ले, ले। तुमने कॉन्ट्रैक्ट कर लिया, पांच रुपए रख दिए उसके तकिए के नीचे और उसका फोन लेके आ गए, वो नींद में था। क्या ये कॉन्ट्रैक्ट वैलिड है? क्यों वैलिड नहीं है? बिकॉज वो उस समय साउंड माइंड का नहीं था। कॉन्ट्रैक्ट तभी वैलिड है जब आप उस व्यक्ति के साथ कर रहे हो जो साउंड माइंड का। बेवड़े, पागल, ऐसे लोग के साथ कॉन्ट्रैक्ट कभी वैलिड हो ही नहीं सकते। बताओ बेवड़े पागलों के साथ कभी कॉन्ट्रैक्ट वैलिड हो सकते हैं क्या? आंसर इज नो. इन लोगों के साथ कभी भी कॉन्ट्रैक्ट वैलिड नहीं हो सकते। लेट क्यों आए रे नंदन? बैठ। तो ध्यान देना, कॉन्ट्रैक्ट कौन कर सकते हैं? जो कौन है? Sound mind. लास्ट है वो व्यक्ति कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर सकते जो डिस्क्वालिफाइड बाय लॉ है। कौन है बेटा जो डिस्क्वालिफाइड बाय लॉ? जैसे डिस्क्वालिफाइड बाय लॉ में कौन आते हैं? Alien enemy. What do you mean by alien enemy? अगर इंडिया का किसी कंट्री से वॉर हो जाए तो उस कंट्री के सारे लोग कौन बन जाएंगे? एलियन एनिमी। वो कभी कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर सकते। Alien enemy disqualified by law है, याद रखना। अच्छा, इंसॉल्वेंट कभी कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हैं? नहीं, वो भी कौन है? Disqualified by law. तो आप कॉन्ट्रैक्ट उन्हीं के साथ कर सकते हो जो कौन है? Major, sound mind, not disqualified by law. So contract होने के लिए बेटा पहले तो ऑफर एक्सेप्टेंस चाहिए, intention to create legal relationship चाहिए, ठीक है। आप कौन होने चाहिए? Major, sound mind, not disqualified by law. फिर कंसीडरेशन होना चाहिए। बोलो क्या होना चाहिए बेटा? मैंने आप सबको वादा कर दिया, सबको एक एक करोड़ दूंगा, नहीं दिया तो क्या मेरे पे केस कर सकते हो?
मैंने आप सबको प्रॉमिस किया, सबको एक एक करोड़ दूंगा at the end of the lecture, नहीं दिया, क्या सब मेरे पे केस कर सकते हो क्या? जल्दी बताओ। तो मेरे पे केस नहीं हो सकता बिकॉज क्या मिसिंग है? Two way consideration. कंसिडरेशन एक तरफा कि दो तरफा? प्यार और कंसिडरेशन कैसा चाहिए? दो तरफा जाने मन। अच्छा, फ्री कंसेंट होनी चाहिए, जोर जबरदस्ती से हाँ नहीं होनी चाहिए। मैं आया बंदूक लेके तुम्हारे सर पे हाथ बंदूक रखा, मैंने कहा हाँ करो नहीं तो अब भी उड़ा दूंगा, तुमने हाँ कर दी है, ये कोअर्शन है। ऐसे कॉन्ट्रैक्ट वैलिड नहीं बनते। आपने किसी को जोर जबरदस्ती से बहकावे में लाके फ्रॉड करके मिसरिप्रेजेंट करके मिस्टेक से कॉन्ट्रैक्ट में एंटर करवाया है, वो कॉन्ट्रैक्ट कभी वैलिड नहीं बन सकता। बोलो हाँ या ना? जब आप किसी कॉन्ट्रैक्ट के लिए हाँ करते हैं, मर्जी खुद की होनी चाहिए कि घर वालों की? शादी खुद किसकी मर्जी से करोगे, खुद की कि घर वालों की? घर वालों की। जो घर वालों ने बोल दिया उससे कर लोगे, जो बोल दिया कि खुद की। लव मैरिज की अरेंज मैरिज? अंकित बाबू पानी दे दो। हाँ, लव मैरिज की अरेंज मैरिज? लव को अरेंज में कन्वर्ट कर देंगे सर, क्यों? सही बात है ना? इतना कितनों के घर में लव मैरिज अलाउड नहीं है आप में से? अलाउड ही नहीं है। नहीं अलाउड तो नहीं अलाउड, बिल्कुल नहीं अलाउड। सिर्फ लड़कियों ने हाथ खड़े किए हैं देखो। हम्म, प्रशांत तेरे को अलाउड नहीं, तू तो शादी नहीं करने वाला ना, क्यों बे? हम्म हम्म कॉन्ट्रैक्ट के लिए कंसेंट कैसी होनी चाहिए? फ्री। ठीक है, आगे इस पे भी चर्चा करेंगे। अच्छा ओए, लॉफुल ऑब्जेक्ट होना चाहिए। मैं बोल रहा हूं गांजा बेचो, पचास हजार रुपए दूंगा महीने के, गांजा बेचो मेरे लिए, चरस गांजा मेरे को प्यारा। मैं कहा गांजा बेचो पचास हजार दूंगा गांजा बेचने के, ध्यान दो यार, क्या ये कॉन्ट्रैक्ट वैलिड होगा? नो, बिकॉज क्या मिसिंग है? लॉफुल ऑब्जेक्ट। ठीक है, अच्छा ऐसे अग्रीमेंट नहीं होने चाहिए आपके जो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट ही करने से मना करता है। आ, देखो मानसून का सीजन आ रहा है, ठीक है, मानसून का सीजन आ रहा है, मैंने कहा देखो आज बारिश आएगी, तुमने कहा मोदी सर नहीं आएगी, मैंने कहा आएगी, तुमने कहा मोदी सर नहीं आएगी, मैंने कहा लगाओ पचास पचास हजार की शर्त, आज पुणे में बारिश आ रही है, तुमने कहा मोदी सर नहीं आ रही है, मैंने कहा आ रही है, तुमने कहा नहीं आ रही है, पचास पचास हजार की शर्त लगाए, आ गई बारिश, तुम मेरे को पैसे नहीं दे रहे, मैं तुम्हारा कुछ उखाड़ सकता हूं? कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के हिसाब से वेजरिंग अग्रीमेंट क्या है? वॉइड, तो वो कभी वैलिड हो ही नहीं सकते, because it's agreement which is expressly declared void. तो आपका कॉन्ट्रैक्ट ऐसा नहीं होना चाहिए जो एक्सप्रेसली वॉइड डिक्लेयर्ड हो, क्योंकि अगर आपका कॉन्ट्रैक्ट ऐसा है जो एक्सप्रेसली वॉइड डिक्लेयर्ड है, अगर आपका कॉन्ट्रैक्ट ऐसा है जो एक्सप्रेसली वॉइड डिक्लेयर्ड है तो वो तो फिर बात ही नहीं आती। कॉन्ट्रैक्ट एक्ट ने उसको वॉइड माना है तो फिर तो खत्म हो गया। तो आपका कॉन्ट्रैक्ट ऐसा होना चाहिए which is not expressly declared void, जो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट ने वॉइड नहीं माना है, ऐसा कॉन्ट्रैक्ट होना चाहिए। फिर लीगल फॉर्मेलिटीज, जो भी साइन, सिग्नेचर, स्टैम्प ड्यूटी है वो पेड होना चाहिए। पॉसिबिलिटी टू परफॉर्म होना चाहिए। What do you mean possibility to perform? What do you mean by possibility to perform? हाँ, what do you mean by possibility? आपने कहा मैं मरे हुए इंसान को जिंदा करके बताऊंगा, 500 रुपए दो। पॉसिबल? पॉसिबल? आपने कहा मैं लड़की को समझ के बताऊंगा, मेरे को 5000 रुपए दो। पॉसिबल? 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 लड़कियां कह रही है यस इट्स पॉसिबल। देखो यूनिक की लड़कियों को फिर भी समझा जा सकता है, वो अच्छी हैं, दे आर स्वीट, लेकिन जो बाहर की हैं बहुत टफ है भाई। क्यों भाई, सही बात है कि नहीं है? वो कह रहे हैं यूनिक के भी पॉसिबल नहीं है, बच्चे कह रहे हैं। चलो एनीवे, तो कॉन्ट्रैक्ट होने के लिए कितनी सारी चीजें चाहिए, माय गॉड, इतनी सारी चीजें चाहिए तब जाके क्या बनेगा बाबू, वैलिड कॉन्ट्रैक्ट। कितनी चीजें एक बार बताओ। पहला कौन सा है? ऑफर एक्सेप्टेंस होना चाहिए, फिर intention to create legal relationship, फिर कैपेसिटी टू कॉन्ट्रैक्ट। कौन है कैपेबल कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए? Major, sound mind, not disqualified by law. और बताओ, फिर से बताओ क्या? लॉफुल कंसिडरेशन। कंसिडरेशन का मतलब क्या होता है? Quid pro quo, something in. मैं कहता हूं कॉन्ट्रैक्ट तभी वैलिड है जब कंसिडरेशन एक तरफा की दो तरफा। कंसेंट कैसी होनी चाहिए? फ्री, जोर जबरदस्ती से नहीं होनी चाहिए। क्या होना चाहिए? लॉफुल ऑब्जेक्ट। गांजा, चरस, मर्डर, ऐसे कॉन्ट्रैक्ट हो सकते हैं भैया? ये कॉन्ट्रैक्ट करोगे भी तो कोर्ट भैया वैलिड कॉन्ट्रैक्ट नहीं है ये सब। ऐसे अग्रीमेंट नहीं होने चाहिए जो वॉइड एक्सप्रेसली कॉन्ट्रैक्ट ही डिक्लेयर कर दिया उसको वॉइड। लीगल फॉर्मेलिटीज होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए? होनी चाहिए। और पॉसिबिलिटी टू परफॉर्म होना चाहिए। क्या होना चाहिए राजा? अच्छा एक बात बताओ, एक चीज इसमें मिसिंग है, पता है कौन सी? पता है कौन सी? पता है कौन सी? सच्ची में आओ अभी बताता हूं। एक चीज मिसिंग है, वो है कंसेंट। बोलो क्या मिसिंग है? हर कॉन्ट्रैक्ट में एक चीज होनी चाहिए, वो क्या है? कंसेंट। कंसेंट का मतलब मीटिंग ऑफ माइंड। बोलो क्या बेटा? इसी को हम क्या कहते हैं? Same thing in same sense. इसी को क्या कहते हैं? Consensus ad idem. Yes और नो? मैंने आपसे मांगा था, मैंने आपसे मांगा था, मैंने आपसे मांगा था।
मैंने कहा आप सभी लोगों को मेरे को सफेद कुर्सी चाहिए। कौन सी कुर्सी? सफेद। तुमने भेज दिए काली, कॉन्ट्रैक्ट वैलिड होगा? क्यों? क्योंकि हमारी सोच नहीं मिल रही है। मैंने शादी का रिश्ता भेजा था रिया के लिए, उसकी बहन पिया को लगा उसके लिए भेजा हूं, कॉन्ट्रैक्ट वैलिड है? क्यों नहीं है? Consensus and Adam meeting of mind missing है। यस और नो? अरे हाँ या ना? मैं एक थीम बना रहा हूं जिसका नाम था भूतिया थीम। कौन सी? भूतिया, भूतिया, ठीक है। और मैंने एक कॉन्ट्रैक्टर को बोला मुझे भूतिए लोग चाहिए। कौन से? भूतिए। उसने कुछ और सुन लिया, <laughs> उसने कौन से लोग भेज दिया, समझ रहे हो? अब भाई मैंने मांगा कुछ और, दिया कुछ और, कॉन्ट्रैक्ट वैलिड है? क्यों नहीं है? अच्छा मान लो से फॉर एग्जांपल आप गए किसी रेस्टोरेंट में, आपने कहा भैया वेज बिरयानी देना, उनने चिकन दे दिया, वैलिड है? नहीं है। मेरे फ्रेंड जापान गए थे, कहते हैं हमने वहां पे वेज बिरयानी, वेज कुछ तो ऑर्डर किया, वेज पुलाव या वेज बिरयानी, तो उन्होंने चिकन डाल के दे दिया। तो उन्होंने फोन किया उनको, कहते हैं भैया इसमें चिकन है, कहते हैं चिकन तो वेज है। हाँ जापान में मतलब इतना गंदा खाते हैं वो कि उनके लिए चिकन तो वेज है। हाँ, सच में, I am not kidding. वो बताते हैं वहां पे इतनी गंदी गंदी चीजें खा लेते हैं वो, कुछ भी उनके लिए कुछ भी खा जाते हैं वो, कुछ भी ऐसी ऐसी चीजें खा सकते हैं जो हम सोच नहीं सकते, ऐसी ऐसी चीजें खा जाते हैं वो, सुअर खा जाते हैं, बताओ सच में। हाँ अब मेरे को एक बात बताओ गाइस, ये कॉन्ट्रैक्ट वैलिड होगा? है जी? तो भाई याद रखना मीटिंग ऑफ माइंड होना चाहिए। बोलो क्या होना चाहिए राजा? मीटिंग ऑफ माइंड जब आप कॉन्ट्रैक्ट करते हैं। एक और चीज मिसिंग है, एक और चीज होनी चाहिए, वो क्या है? क्या है? सर्टेन होना चाहिए। कॉन्ट्रैक्ट कैसा होना चाहिए? सर्टेन। सर्टेन का मतलब क्लियर होना चाहिए, ठीक है। मैंने आपको कहा आप मुझे वो दो, मैं आपको वो दूंगा, आपने कहा ठीक है सर हम भी आपको वो देंगे, आप भी हमें वो देना। क्या ये कॉन्ट्रैक्ट वैलिड है? क्यों नहीं है? सर्टेनिटी नहीं है, वैलिड कॉन्ट्रैक्ट हो नहीं सकता बिकॉज क्लियर नहीं है। क्या नहीं है बेटा? क्लियर। तो ये सारी चीजें जब होगी ना तभी कॉन्ट्रैक्ट क्या बन पाएगा? वैलिड। तभी कॉन्ट्रैक्ट क्या बन पाएगा? वैलिड। चलो एक क्वेश्चन पूछूंगा, आंसर देना। क्या सारे अग्रीमेंट कॉन्ट्रैक्ट हैं? क्या सारे अग्रीमेंट कॉन्ट्रैक्ट हैं? क्यों नहीं है? क्योंकि बहुत सारे ऐसे अग्रीमेंट है जो इम्पॉसिबल है, जिसमें सर्टेनिटी नहीं है, जिसमें कंसीडरेशन नहीं है, तो सारे अग्रीमेंट कॉन्ट्रैक्ट तो नहीं है। All agreement are not contract. But क्या सारे कॉन्ट्रैक्ट अग्रीमेंट हैं?
क्या सारे कॉन्ट्रैक्ट अग्रीमेंट है? क्योंकि सारे कॉन्ट्रैक्ट बनते ही किससे हैं? अग्रीमेंट। तो all agreement are not contract but all contract are agreement. याद रहेगी ये बात कि all agreement are not contract but all contract are agreement. Sexy brothers and sisters, love you my guys, ध्यान देना सभी लोग दोस्तों। नेक्स्ट है स्वीटहार्ट्स, ये करने के बाद में टाइप्स जो है उस पे आएंगे हम। अभी छोटी मोटी सी कोई अच्छी सी चीजें हैं वो देखना। दो तरीके के कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं, एक बार जल्दी से देख लेना। एक होता है express contract. What mean express contract? जो बोल के लिख के हुआ। इंप्लाइड मतलब जो बाय कंडक्ट हुआ। कैसे हुआ? बाय बाय कंडक्ट, उसे इंप्लाइड कहते हैं। इंप्लाइड मतलब ना बोला ना लिखा और हो गया। आप किसी दुकान में गए, आपने भैया से कुछ मान लो खरीदा सामान, कुछ बोला लिखा नहीं, पैसे रखे, उसने पैसे एक्सेप्ट किए, कॉन्ट्रैक्ट हो गया। यस और नो? अरे हाँ या ना? आप समोसे की दुकान में गए, एक समोसा उठाया, दस रुपए दिए, उसने दस रुपए ले लिए चुपचाप, ना बोला ना लिखा, कॉन्ट्रैक्ट हो गया। कौन सा है ये? इंप्लाइड, खत्म। एक होता है टेसिट कॉन्ट्रैक्ट, जिसमें जो मशीन के साथ किया जाए। किसके साथ किया जाए बेटा? मशीन। मशीन के साथ किया जाए, या फिर यू नो जैसे टेसिट कॉन्ट्रैक्ट मतलब जहां पे एक ही पार्टी कुछ कंडक्ट करे, जैसे एटीएम से कैश निकालना, एटीएम से कैश निकाला तब भी कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है, हो रहा है नहीं हो रहा है? कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है। तो वहां पे बैंक वाला है कि बैंक की मशीन है? बैंक की मशीन है। ऐसे कॉन्ट्रैक्ट को टेसिट कॉन्ट्रैक्ट कहते हैं, ठीक है, जो पार्टीज के कंडक्ट से हो रहा है, इंप्लाइड का ही पार्ट है। किसका पार्ट है बेटा? इंप्लाइड का। टेसिट कॉन्ट्रैक्ट भी किसका पार्ट है? इंप्लाइड का। जैसे ऑक्शन है तो हैमर फॉल करते हैं तब माना जाता है सेल हो गया, तो वो भी एक टेसिट का ही पार्ट है। किसका पार्ट है राजा? टेसिट। उसमें कुछ नहीं है खास, याद रखना इस छोटी छोटी बातों को, बस ज्यादा कुछ नहीं है इसमें, ठीक है। जल्दी जल्दी ना छोटी छोटी चीजें जो इंपॉर्टेंट नहीं है मेरे साथ अच्छे से करते चलना। अच्छा, दो एग्जीक्यूशन के बेसिस में दो प्रकार के कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, एग्जीक्यूटेड और एग्जीक्यूटरी। बोलो कौन से होते हैं? एग्जीक्यूटेड और एग्जीक्यूटरी। फिर से बोलो, एग्जीक्यूटेड और एग्जीक्यूटरी। आपने पूरे पैसे दे दिए, हमने भी पूरा पढ़ा दिया, क्या हो गया ये? एग्जीक्यूटेड। आपने दुकानदार को पैसे दे दिए, उसने शर्ट दे दिया, क्या हो गया? एग्जीक्यूटेड। आपने दुकानदार को पैसे दे दिए, उसने आपको टेलीविजन दे दिया, क्या हो गया? एग्जीक्यूटेड। अच्छा, आपने तो यूनिक एकेडमी को पैसे दे दिए, बट यूनिक एकेडमी को अभी पढ़ाना बाकी है, एग्जीक्यूटरी। आपने बोला मोदी सर अगले साल आम बेचना 2024 में और अगले साल ही पैसे लेना, मैंने कहा ठीक है, क्या है? एग्जीक्यूटरी। जहां पे दोनों की ऑब्लिगेशन पेंडिंग हो या एक की ऑब्लिगेशन पेंडिंग हो तो किसमें आएगा? एग्जीक्यूटरी। एग्जीक्यूटरी दो टाइप के हैं, यूनिलैटरल, बायलैटरल। एक की ऑब्लिगेशन कंप्लीट है, एक की पेंडिंग है तो यूनिलैटरल, दोनों की पेंडिंग है तो बायलैटरल। समझ में आया? दोनों की कंप्लीट है तो एग्जीक्यूटेड, दोनों ने अपनी ऑब्लिगेशन कंप्लीट कर ली तो where both parties have completed their obligation, that's a executed. When one party have completed and it is pending from the one side of one party, that's a executory.
एग्जीक्यूटरी, एक की हो गई, एक की बाकी है, दोनों की बाकी है तो भी एग्जीक्यूटरी। एग्जीक्यूटरी कितने प्रकार के हैं? दो, यूनिलैटरल और बायलैटरल। एक की कंप्लीट है, एक की पेंडिंग है तो यूनिलैटरल, दोनों की पेंडिंग है तो बायलैटरल। फिर चलो, एक की कंप्लीट है, एक की एक की कंप्लीट है, एक की पेंडिंग है तो यूनिलैटरल, दोनों की पेंडिंग है तो बायलैटरल। एक बार फिर चलो, एक की कंप्लीट है, एक की पेंडिंग है तो यूनिलैटरल, दोनों की पेंडिंग है तो, अरे हाँ या ना? एक बार पढ़ चुके हुए ईटी में, जल्दी होना चाहिए फटाफट, यस और नो? टाइप्स ऑफ कॉन्ट्रैक्ट पे कल आएंगे, आज बाकी की सारी चीजें ऑलमोस्ट अच्छी अच्छी सारी चीजें खत्म हो जाएगी। टाइप्स ऑफ कॉन्ट्रैक्ट को छोड़ के बेसिक्स पूरा आज हो जाएगा। टाइप्स ऑफ कॉन्ट्रैक्ट लेकिन हम आज नहीं पढ़ रहे हैं, वो हम बाद में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। हाँ जी, ध्यान देना। ऑफर और इनविटेशन टू ऑफर का फर्क मैंने बताया था, बताया था आपको। आप रेस्टोरेंट में गए, मेनू कार्ड है, वो क्या है? Invitation to offer. किसी शॉप में गए, सब पे प्राइस लिस्ट लगी हुई है, क्या है? प्राइस टैग क्या है? Invitation to offer. एडवर्टीजमेंट क्या है? कैटलॉग, पीडीएफ, किसी चीज की पीडीएफ है, रेट लिस्ट की, ये सब क्या है बेटा? इनविटेशन। कोटेशन क्या होता है? Quotation, quotation is also a invitation to offer. Quotation भी इनविटेशन टू ऑफर होता है। आपने कोटेशन मांगा, उसने कोटेशन दिया, अब कोटेशन आने के बाद आप ऑफर करोगे ना, तो कोटेशन भी क्या हो गया? Invitation to offer. कंपनी का प्रोस्पेक्टस इनविटेशन टू ऑफर। क्या फर्क है ऑफर और इनविटेशन टू ऑफर में? आप भली बात ही जानते हैं। ऑफर में आप किसी व्यक्ति को ऑफर देते हैं और चाहते हैं वो हाँ करे। When one person signifies to another his willingness to do or abstain from doing anything and his intention is that other person to make assent. That's what offer. आप किसी को ऑफर देते हैं कि वो हाँ करे या ना करे। अच्छा, इनविटेशन टू ऑफर क्या होता है? When we do something to invite the other person to make an offer. When we do something to invite the other person to make an offer. जब हम कुछ ऐसी चीज करते हैं जिससे हम सामने वाले को इनवाइट करते हैं कि वो हमें आके क्या दे, ऑफर, तो उसे क्या कहेंगे राजा? Invitation to offer. ऑफर को डिफाइन किया सेक्शन टू क्लॉज ए में, इनविटेशन का ऑफ इनविटेशन टू ऑफर का डिफाइन नहीं है। ऑफर का ऑब्जेक्टिव होता है कॉन्ट्रैक्ट में एंटर होना है। इनविटेशन टू ऑफर का ऑब्जेक्टिव क्या होता है? लोगों से ऑफर लेना है, लोगों से ऑफर लेना है। अरे बोलो हाँ या ना। एग्जाम्पल में आपने कंपनी को एप्लीकेशन दिया मुझे शेयर्स चाहिए, तो वो ऑफर है, लेकिन कंपनी ने प्रोस्पेक्टस इशू किया, वो क्या है? Invitation to offer. क्या अग्रीमेंट के लिए ऑफर वैलिड है? ऑफर होना चाहिए? यस। क्या अग्रीमेंट होने के लिए इनविटेशन टू ऑफर होना चाहिए? कोई जरूरत नहीं है। अच्छा, ऑफर एक्सेप्ट हो गया तो क्या बन जाएगा? अग्रीमेंट। और इनविटेशन टू ऑफर आने के बाद क्या हो सकता है? ऑफर। बोलो हाँ या ना। सो ऑफर और इनविटेशन टू ऑफर क्लियर है क्या? पहले तो ये बताओ, यस और नो। अरे हाँ या ना। ईटी में आपको नहीं था, ईटी में इनविटेशन टू ऑफर ईटी में नहीं था, ईटी में नहीं था। वो आप कोई CA Foundation किया होगा किसी ने तो उस, उस वो उसमें था, लेकिन इन ईटी में नहीं था ये, ठीक है। ऑफर के पहले क्या आता है राजा बेटे? इनविटेशन टू ऑफर। बोलो हाँ या ना।
अरे बोलो यस और नो। लड़की स्माइल दे रही है, ऑफर है कि इनविटेशन टू ऑफर है? वो इनविटेशन टू ऑफर है। फिर तुम पास गए, बात किए और प्रपोज किए, वो ऑफर है। फिर उसने हाँ कहा, फिर एक्सेप्टेंस है। हाँ या ना? अरे यस और नो? अरे यस और नो? ठीक है, ये ओके, अच्छे समझ गए होगे अब, है ना। एक्सेप्टेंस हमने पढ़ लिया था, बहुत बढ़िया मेरे दोस्तों। अब आगे बढ़ते हैं मेरे दोस्तों, जल्दी से आओ माय गाइस। चलो थोड़ा सा टफ वाला पार्ट कराऊं, चलो जल्दी आ जाओ। अच्छा कम ऑन गाइस, सारे बच्चे ध्यान देना, सारे बच्चे ध्यान देना, आ जाओ राजा। चलो very good, proud of you guys. अभी सुनेंगे ध्यान से सभी लोग। ऑफर कब कंप्लीट होता है? ऑफर कब कंप्लीट होता है? ऑफर कब कंप्लीट होता है? जब सामने वाले के नॉलेज में आ जाए ऑफर। जब सामने वाले के नॉलेज में आ जाए ऑफर तो वो कंप्लीट होता है, ऑफर कंप्लीट हो गया। एक्सेप्टेंस कब कंप्लीट होता है? तो डिपेंड्स। एक्सेप्टेंस कब कंप्लीट होता है तो डिपेंड्स। ऑफर कब कंप्लीट होता है बताओ? जब सामने वाले के नॉलेज में आ जाए। मैंने आपको ऑफर दिया, जब आपको पता चल गया ऑफर कंप्लीट हो गया। आपका एक्सेप्टेंस कब कंप्लीट होगा? वो आपके लिए अलग डेट पे कंप्लीट होगा, मेरे लिए अलग डेट पे कंप्लीट होगा। आइए समझते हैं कैसे। अगर आपने एक्सेप्टेंस दिया से फॉर एग्जांपल, तो मेरे लिए कब कंप्लीट होगा? तो मेरे लिए कंप्लीट होगा, ध्यान देना, मेरे लिए कंप्लीट होगा जैसे ही आपने उसे दे दिया, मेरे लिए वो कंप्लीट माना जाएगा। लेकिन आपके लिए कंप्लीट होगा जब वो मेरे नॉलेज में आएगा। बहुत सिंपल सी बात है, एकदम आसान, एकदम आसान है, एकदम आसान है, ध्यान से सुनना। मेरे लिए, ओए ध्यान दो इधर, मेरे लिए ऑफर, मैंने आपको ऑफर दिया, से फॉर एग्जांपल मैंने आपको ऑफर दिया है कि आप मेरी टीवी खरीदो पचास लाख में, बहुत बढ़िया टीवी है, जो सोचोगे सामने वो चलेगा टीवी में, माइंड से कनेक्टेड है, ठीक है, जो सोचो, बस गंदा मत सोच लेना घर वालों के सामने, नहीं तो वो भी चलना शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो मैंने आपको कहा बहुत बढ़िया टीवी है, पचास लाख में खरीद लो, बढ़िया टीवी। आपने कहा मेरा ऑफर कब कंप्लीट होगा आपके लिए? जब आपके नॉलेज में वो ऑफर आए। अरे हाँ या ना? आपके एक, आपने एक्सेप्टेंस दिया तो मेरे लिए वो अलग समय पे कंप्लीट होगा, आपके लिए एक्सेप्टेंस अलग समय पे कंप्लीट होगा। समझते हैं, जैसे ही आपने एक्सेप्ट किया मेरे लिए एक्सेप्टेंस मान लिया जाएगा, हो गया। लेकिन आपके लिए एक्सेप्टेंस कब कंप्लीट होगा? जब वो मेरे नॉलेज में आएगा। बहुत ही सिंपल सा उदाहरण लेते हैं, समझ में आएगा। आ जाओ, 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 आ जाओ। ये दिक्कत तब तो नहीं आएगी जब फेस टू फेस हो, फेस टू फेस में तो सब एक साथ है। दिक्कत जब आएगी जब लेटर में है। किसमें है? लेटर। You know लाल डब्बा, लाल डब्बा पता है क्या होता है? लाल डब्बा पोस्ट ऑफिस। चलो अब लाल डब्बा लाल डब्बा खेलते हैं, थोड़ा सा मजा आएगा, ठीक है। क्या खेलते हैं? लाल डब्बा लाल डब्बा खेलेंगे आज, मजा आएगा। कभी लाल डब्बा में डाले हो लेटर? मेरे दोस्त इतने कमीने थे, दिवाली में उसके अंदर फटाका फोड़ते थे, सच में जेल भेजना चाहिए सालों को। और मैं कॉन्स्पिरेसी में शामिल नहीं था, मैं मना करता था मत करो ऐसा, फोड़ते थे उसमें। मैंने सीधा स्कूल में फोड़ा है, सीधा स्कूल में फटाके फोड़े हैं। और मैंने नहीं फोड़ा है, टेक्निकली सोमिल सर ने फोड़ा है, फंसा मैं हूं, क्या ही कर सकते हैं। एनीवे आते हैं मुद्दे पे। मान लो गाइस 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 मैंने आपको 8 तारीख को ऑफर दिया, गाइस गाइस पुणे में मेरा घर है, आ जाओ दिल ला दूंगा, ठीक है। मैंने कहा बिब्बेवाड़ी में मेरा एक घर है, खरीदोगे? आपने कहा हाँ जी सर खरीदेंगे सर, खरीदेंगे सर। मैंने सुनो सुनो सुनो, ओए ध्यान देना ऋषिकेश, तूने कुछ किया ना तेरी टांगे तोड़ के देखना। फिर 8 तारीख को मैंने ऑफर दिया मेरे घर खरीदोगे, कौन सी तारीख को दिया? 8। आपको लेटर से भेजा था वो, आपको मिला वो ऑफर 10 तारीख को, आपको मिला वो लेटर 10 तारीख को। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन पूछूंगा, आंसर जब लोग देना, नहीं तो सबकी बैंड नहीं बजा, ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों की तो देख लेना भाई, ऑनलाइन वाले भी फटाफट रिस्पॉन्स करेंगे पूरे। 8 तारीख को मैंने ऑफर दिया है कि मेरा घर खरीदोगे, वो मिला है आपको 10 तारीख को। मुझे सिंपल सी बात बताइए, ऑफर कंप्लीट कब होगा, 8 को कि 10 को? 8 को कि 10 को? 8 को कि 10 को? मैं रहता हूं बालाघाट में, आप रहते हो पुणे में। मैंने आपको 8 तारीख को ऑफर दिया कि क्या आप मेरा घर खरीदोगे, आपको वो लेटर मिला 10 तारीख को। कंप्लीट कब होगा ऑफर, 8 को कि 10 को? 8 को कि 10 को? कितने लोग कहते हैं 10 को? कितने लोग कहते हैं 8 को? No one. 10 is the right answer. Wow, very good दोस्तों, क्या बात है दोस्तों। 10 तारीख को क्यों? क्योंकि ऑफर तब कंप्लीट होता है जब वो ऑफरी के नॉलेज में आता है, जब वो ऑफरी के नॉलेज में आता है, जब वो किसके नॉलेज में आता है? ऑफरी के। चुम्मेश्वरी performance guys, awesome, sexy, love you. आपने एक्सेप्टेंस दिया 12 को, आपने एक्सेप्टेंस कब दिया? 12 को, लेटर लिख के कि मोदी सर हम आपका घर खरीदेंगे, हमें एक मंजूर है। मेरे को वो एक्सेप्टेंस मिला 14 को। मेरे को एक्सेप्टेंस कब मिला? 14 को। यस और नो? एक बार मैं CA Foundation पढ़ा रहा था, यही एग्जांपल दे रहा था, मेरे को अच्छे से याद है। 14 की जगह मैंने बोल दिया था किसने, अभी ध्यान देना आ जाओ, ठीक है, अभी ध्यान देंगे सारे बच्चे, ठीक है। तो आपने एक्सेप्टेंस कब दिया? आपने एक्सेप्टेंस कब दिया? 12 को। मेरे को कब मिला? 14 को। मेरे को कब मिला बेटा? 14 को मिला। यस और नो? बहुत ही भाई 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 दिमाग लगाने वाली बात है, नजर हटी, ध्यान से सुनना सभी लोग। मेरे लिए एक्सेप्टेंस कब कंप्लीट होगा?
टेक्निकल बहुत सिंपल है। आपने 12 तारीख को एक्सेप्टेंस पोस्ट कर दिया लाल डब्बे में कि हाँ मोदी जी हमें एक्सेप्ट है। मेरे लिए एक्सेप्टेंस, मेरे को वो एक्सेप्टेंस मिलता है 14 को। मेरे लिए एक्सेप्टेंस कब कंप्लीट होगा, 12 को कि 14 को? मैं रूल बता दूं पहले। रूल यह है कि एक्सेप्टेंस ऑफरर के लिए तब कंप्लीट होता है जब ऑफरी ने ऑफरी ने एक्सेप्टेंस दे दिया, जिस दिन दिया, ये रूल है। तो 12 की 14, 12 की 14, 12 is the right answer. Offerer के लिए, बोलो किसके लिए? ऑफरर के लिए एक्सेप्टेंस कंप्लीट माना जाएगा। क्यों बेटा, बात समझना, जिस दिन आपने एक्सेप्टेंस डाल दिया ऑफरर के लिए एक्सेप्टेंस मान लिया जाएगा, ऑफरर के लिए एक्सेप्टेंस मान लिया जाएगा। रिसीट होती है ना, ऑफरर के लिए एक्सेप्टेंस, अरे बोलो किसके लिए मान लिया जाता है? ऑफरर के लिए। अब मान लो आपने एक बार लाल डब्बे में पोस्ट कर दिया, उसके 5 मिनट बाद मैंने कॉल किया, अरे सुनो मुझे ऑफर वापस लेना है, क्या ले पाऊंगा? क्यों नहीं ले पाऊंगा? ऑफर एक बार एक्सेप्ट हो गया उसके बाद ऑफर वापस नहीं ले सकते। समझ रहे हो आप बात को? समझ रहे हो आप बात को? समझ रहे हो आप बात को? ऑफर कब वापस लिया जा सकता है? एक्सेप्टेंस के पहले। ये रूल्स हम cseet में नहीं पढ़ते ये सब। अरे ये इतना, ये थोड़ी पढ़ाया था मैंने, लाल डब्बा लाल डब्बा खेला ही नहीं था हमने। ऑफर सिर्फ इतना ही पढ़ाया था मैंने कि ऑफर कब वापस ले सकते हैं, एक्सेप्टेंस के पहले, लेकिन ये नहीं पढ़ाया था मैंने। मेरे को अच्छे से याद है, तुमने कहीं और से पढ़ा है, फिर तुमने पढ़ा तो, और ये तुमने फिर सीए में पढ़ा होगा, सीए में आता है, ईटी में तो ये है ही नहीं, ये एग्जीक्यूटिव में ही है। एनीवे ध्यान देंगे please guys, now listen very carefully everyone, last ऊपर नीचे आगे पीछे। ऑफरर के लिए एक्सेप्टेंस कब कंप्लीट होता है? मैंने आपको बताया कब कंप्लीट होता है, जब ऑफरी ने एक्सेप्ट कर दिया। आपने 12 तारीख को एक बार लाल डब्बे में डाल दिया कि हाँ भाई मोदी सर हमें मंजूर है, मैं फिर उसके बाद में कुछ नहीं कर सकता और तुम भी कुछ नहीं कर सकते, ऑफर क्या मान लिया जाएगा? एक्सेप्टेड। हाँ, तुम्हारे लिए फिर भी एक मौका है। तुम्हारे लिए एक्सेप्टेंस कब कब माना जाता है? जब मेरे नॉलेज में आया। मेरे नॉलेज में कब आया? 14 को। तो मेरे को जब रीच हुआ तो मान लिया जाएगा। मेरे को जब क्या हुआ? रीच हुआ, तो आपके लिए एक्सेप्टेंस माना जाएगा। प्लीज ध्यान से सुनना एवरी वन ऑफ यू। पहले मैं रूल्स बताऊंगा, फिर मैं एग्जांपल्स दूंगा, आप भी पूरे आंसर्स दोगे। पहले रूल ध्यान से सुन लेना सब लोग। ऑफर रिवोक हो सकता है बिफोर एक्सेप्टेंस। फिर से बोलो, ऑफर रिवोक हो सकता है बिफोर एक्सेप्टेंस। ऑफर कंप्लीट कब होता है? जब ऑफरी के नॉलेज में ऑफर आया। एक्सेप्टेंस ऑफरर के लिए कब होता है? जब ऑफरी ने एक्सेप्ट किया, जब ऑफरी ने एक्सेप्ट किया। ऑफरी के लिए एक्सेप्टेंस कब होता है? जब एक्सेप्टेंस ऑफरर के नॉलेज में आया, जब एक्सेप्टेंस ऑफरर के नॉलेज में आया, जब acceptance. This is a rule, right? Now I will ask you certain questions, फटाफट आंसर देंगे, मान जाऊंगा दिए तो। मेरे को ऑफर रिवोक करना है, मैं कब तक, कौन सी डेट के पहले कर सकता हूं?
मेरे को ऑफर, मैंने आपको मेरा ऑफर दिया था, 8 तारीख को भेजा था, जो आपको 10 तारीख को मिला था कि आप मेरा घर क-, खरीद रहे हो, गाड़ी जो भी बोला था, टीवी खरीद रहे हो। अब मेरे को वो ऑफर रिवोक करना है, मैं कब रिवोक कर सकता हूं? तो 12 के पहले। क्यों 12 के पहले? क्योंकि मेरे लिए एक्सेप्टेंस कब माना जाएगा? 12, जब पोस्ट किया, तो उसके पहले मैं अपना ऑफर रिवोक कर सकता हूं। हाँ या ना? सेक्सी। आपको अपना एक्सेप्टेंस रिवोक करना है कब, कौन सी डेट के पहले कर सकते हो? आपको अपना एक्सेप्टेंस रिवोक करना है तो 14 के पहले कर सकते हो। Is absolutely correct answer. वैसे तो एक्सेप्टेंस रिवोक नहीं हो सकता अगर फेस टू फेस है, क्योंकि फेस टू फेस है तो एक्सेप्टेंस सामने लेके नॉलेज में चला गया, लेकिन लेटर से किया गया एक्सेप्टेंस रिवोक कर, कर सकते हैं। कैसे रिवोक करेंगे? फोन करके। जैसे आपने 12 तारीख को पोस्ट किया, बाद में आपको एक्सेप्टेंस रिवोक करना है, 13 तारीख को कॉल कर दिया, मोदी सर हमने पोस्ट तो कर दिया एक्सेप्टेंस, लेकिन मैं वो ऑफर को रिवोक करता हूं, वो वैलिड हो जाएगा। समझ रहे हैं? एक्सेप्टेंस भी रिवोक कर सकते हैं, बट कब के पहले? ऑफरर को एक्सेप्टेंस मिले उसके पहले, ऑफरर के नॉलेज में आए उसके पहले। बस इतने सी बात है, इतने से रूल है, इतनी सी बात है, याद रहेगी क्या बच्चों? चलो क्वेश्चन पूछो एक लास्ट, फटाफट आंसर दोगे। चलो मैंने आपको 6 तारीख को ऑफर लिखा, लेटर से भेजा, आपको मिला वो 10 तारीख को। कब मिला बेटा? 10 तारीख को। ऑफर कब कंप्लीट होगा? 10 को ऑफर कंप्लीट हो गया जब वो आपके नॉलेज में आया। आपने एक्सेप्टेंस दिया 13 तारीख को, मेरे को वो मिला एक्सेप्टेंस 16 तारीख को। आपने 13 तारीख को एक्सेप्टेंस लिखा, मेरे को मिला 16 तारीख को। मेरे को बताना ऑफरर, यानी मैं ऑफरर था, मैंने आपको ऑफर दिया था, मेरे लिए एक्सेप्टेंस कब माना जाएगा? मेरे लिए एक्सेप्टेंस कब माना जाएगा? तेरह, 13 तारीख को मेरे लिए एक्सेप्टेंस मान लिया जाएगा। हाँ या ना? आप कंफ्यूज हो रहे हो क्यों? बहुत इजी है यार, मैंने आपको फिर से बताया, आप अपना ध्यान नहीं दे रहे हो मैडम। एक्सेप्टेंस ऑफरर, ऑफरर मतलब कौन है? मैंने आपको ऑफर दिया, तो रूल क्या था? आप ही बताओ रूल क्या था? एक्सेप्टेंस कब कंप्लीट होता है ऑफरर के लिए? सामने वाले ने एक्सेप्ट किया, तो कब एक्सेप्ट किया आपने? 13 को। तो 13 को क्या मान लिया जाएगा मेरे लिए? एक्सेप्टेंस। 13 को मेरे लिए क्या मान लिया जाएगा? एक्सेप्टेंस, क्योंकि उसी दिन तो आपने एक्सेप्ट किया, हाँ या ना? तो कहने का मतलब मेरे को ऑफर रिवोक करना है तो कौन सी डेट के पहले कर सकता हूं? 13 के पहले। 13 के पहले मैं ऑफर रिवोक कर सकता हूं, हाँ या ना? अच्छा, आपका एक्सेप्टेंस मेरे पास पहुंचा 16 को, आपके लिए एक्सेप्टेंस कब माना जाएगा? 16 को। आपको अपना एक्सेप्टेंस आपने 13 को दे दिया, लेकिन रिवोक करना है तो कौन सी डेट के पहले कर सकते हो? 16 के पहले। कौन सी डेट के पहले कर सकते हो? 16 के पहले। So this is about, this is about, this is about what बेटा? ऑफर के रूल्स हैं और एक्सेप्टेंस के रूल्स है, कब कंप्लीट माने जाएंगे। तो ऑफर और एक्सेप्टेंस का रिवोकेशन पढ़ना की भी जरूरत नहीं है, बस इतनी सी बात जो मैंने बोला याद रखना। ऑफर कब रिवोक हो सकता है? जल्दी बोलो, जल्दी बोलो। एक्सेप्टेंस के पहले। एक्सेप्टेंस कब रिवोक हो सकता है? जल्दी बोलो, जल्दी बोलो। ऑफरर के नॉलेज में है उसके पहले। ऑफरर के नॉलेज में है उसके पहले। बोलो यस और नो, बोलो हाँ या ना। ये पूरा कुछ करने की जरूरत नहीं है, बाकी का सब समझा दिए, कुछ देखने की जरूरत नहीं है, इतना याद रखना। बोलो यस और नो।
Are you very sure guys? 100% sure guys? Very good guys, love you guys. अभी ध्यान देना, सुनना मेरी बात ध्यान से please guys, please request to every one of you, listen very carefully. आज बहुत इंपॉर्टेंट चीज एक करना है जिससे क्वेश्चन आते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट एक चीज है जो करना है हमको जिससे क्वेश्चन आते हैं बेटा, वो है माइनर के बारे में। किसके बारे में बच्चा? माइनर। अच्छा, क्या इलेक्ट्रॉनिक कॉन्ट्रैक्ट वैलिड है हमारे देश में? मोबाइल फोन, टेलीफोन, इनसे कॉन्ट्रैक्ट हो सकते हैं? हाँ बेटा बिल्कुल, ई कॉन्ट्रैक्ट वैलिड है। अच्छा, ई कॉन्ट्रैक्ट वैलिड है, इसकी मान्यता किसने दिया है? कॉन्ट्रैक्ट एक्ट ने कि आईटी एक्ट ने? तो इसकी मान्यता किसने दिया है? आईटी एक्ट ने। बोलो मान्यता किसने दिया है? ई कॉन्ट्रैक्ट वैलिड है, इसकी मान्यता दिया है आईटी एक्ट ने बेटा। सेक्शन टेन ए, आईटी एक्ट का सेक्शन टेन ए है जो कहता है हमारे देश में ई कॉन्ट्रैक्ट वैलिड है। कौन सा सेक्शन है? सेक्शन टेन ए। सेक्शन टेन ए है आईटी एक्ट का जो कहता है हमारे देश में ई कॉन्ट्रैक्ट वैलिड है। ई कॉन्ट्रैक्ट वैलिड है। IT act is the right answer. IT act is the right answer. जो ऑनलाइन देख रहे हैं भाई लाइक जरूर करना है यार, ऐसे मत करो यार। बच्चे कहते हैं वो गुड न्यूज वाली बात सच है क्या? वो कह रही है सच है, तभी तो उसने अनाउंस करी आज। ऐसा ऐसा मस्ती कर रहे हैं यार, उसने ड्रेस ऐसी पहनी है इसीलिए, बाकी कुछ नहीं। अभी तो बेचारी नन्ही बच्ची हो। सर लास्ट में तुमसे ही सॉन्ग गाना, अबे पढ़ना नहीं है तुम्हारे को, हैं बेटा? मैं लेक्चर में हूं, मैं करवाता हूं आपका काम, डोंट वरी। चलो भाई आओ, नेक्स्ट है। हाँ जी आ जाओ जल्दी से इधर। कॉन्ट्रैक्ट कौन कर सकता है? मैं बता चुका हूं, जल्दी बताओ कॉन्ट्रैक्ट कौन कर सकता है? Major sound mind not disqualified by law. हाँ, कौन कर सकता है contract? Major sound mind not disqualified by law. पक्का? पक्का क्या? Lovely guys, major sound mind not disqualified by law. चलो पहले बात करते हैं माइनर की। माइनर कौन होते हैं? माइनर कौन होते हैं? अठारह के नीचे। अच्छा, माइनर की ना कॉन्ट्रैक्ट के लिए माइनर की डेफिनेशन अलग है, शादी के लिए वैसे तो अभी सेम हो गई है, वोटिंग के लिए, वोटिंग के लिए भी अठारह, कॉन्ट्रैक्ट के लिए अठारह, शादी के लिए पहले लड़कियों के लिए थी अठारह, लड़कों के लिए इक्कीस, अब लड़कियों की भी क्या हो गई है इक्कीस। अब दोनों की क्या हो गई है इक्कीस। लड़की हो चाहे लड़का, इक्कीस के पहले इक्कीस नहीं कर सकते। मेरा मतलब है इक्कीस के पहले शादी नहीं कर सकते। जो करना है वो इक्कीस के, इक्कीस के हो जाओ, उसके बाद में शादी करो, बच्चे करो। सरकार कहती है जितने करना है उतने करो, बट गवर्नमेंट दो को प्रमोट करती है। गवर्नमेंट बोलती है बच्चे दो ही अच्छे, बस ज्यादा करने का नहीं, बस मैं बारह तेरह करूंगा, टारगेट है अपना।
क्या बोल रहे हो? Cricket team with impact player है कि नहीं? चलो आइए, ओके, हैंड रिटन नोट्स दे दो कॉन्ट्रैक्ट के, अभी नहीं बाद में दूंगा, अभी ध्यान देना। माइनर, माइनर ये चैप्टर एंड होने के बाद, पहले इससे से कर रहा हूं। हाँ जी, माइनर कौन है? जिसने अठारह का नहीं हुआ वो माइनर है। अच्छा, जो कोर्ट जो अनाथ है वो उसके लिए माइनर की एज क्या होती है? 21। वैसे तो माइनर कौन है? जो अठारह का है, अठारह के नीचे है मिंटू से, और कोर्ट गार्जियन अपॉइंट करके देती है। कई अनाथ होते हैं जिनके माँ बाप नहीं होते, हम बहुत लकी हैं जिसके हमारे माँ बाप हैं भाई, ठीक है, बहुत लकी हैं, ऐसा समझो भगवान ने आपको बहुत लकी बनाया है। आपके पूरे हाथ हैं, पूरे पैर हैं, आंख है, नाक है, मुंह है, बोल सकते हो, सुन सकते हो, देख सकते हो, चल सकते हो, है ना, हाथ दिए भगवान ने, आप फिजिकली कैपेबल हो, मेंटली कैपेबल हो, आपकी फैमिली अच्छी है, बहुत बहुत लकी हो। इतने में ही अपन कई बार अपनी किस्मत को कोसते हैं, यार भगवान ने ये नहीं दिया, वो नहीं दिया, उसके पास तो ये भी है, वो भी है, पैसा भी है, सब है, सब हो जाता है, ठीक है, सब आ जाता है धीरे धीरे। बट हम बहुत लकी है, है ना, हमेशा भगवान को शुक्रगुजार होना कि जो दिया है बहुत है। एनीवे, और मेहनत से बाकी आगे बढ़ेंगे। अभी ध्यान देना गाइस, जो बेचारे अनाथ हैं, जो बेचारे अनाथ हैं, उनके लिए एज कितनी होती है माइनर की? 21, 21 साल तक वो माइनर माने जाते हैं। क्या माइनर के अग्रीमेंट वैलिड है? तो माइनर के अग्रीमेंट है void ab initio, it's a void agreement, starting से ही वॉइड माने जाएंगे। It's void ab initio. Void ab initio मतलब void from the very beginning. बोलो क्या वॉइड अब इनिशियो मतलब? Void from the very beginning. आवाज नहीं, बोलो क्या? Void from the very beginning. फिर से बोलो क्या? Void from the very beginning. फिर से क्या बेटा? Void from the very beginning. फिर से बोलो। राजू सिंह सिंह कहता है सर सुन नहीं सकता मैं, लेक्चर कैसे देख रहा है फिर? और ये तूने कैसे सुन लिया कि मैं अभी यही बात कर रहा हूं? <laughs> चलो है नहीं, अच्छा लिप्स रीडिंग किया होगा। हाँ, इक्कीस तक माने जाओगे अगर उसके पहले हो जाते हो तो। अभी ध्यान देना, इक्कीस तक आप माने जाते हो। अभी ध्यान देना गाइस, माइनर के अग्रीमेंट क्या होते हैं जल्दी से बताओ। वॉइड अग्रीमेंट। बोलो माइनर के अग्रीमेंट क्या होते हैं? Minors agreement is absolutely void agreement. फिर चलो, minors agreement is what? Absolutely void agreement. Minors agreement को एब्सोल्युटली वॉइड अग्रीमेंट माने। मैंने केस बताया था, केस कौन सा है? मोहिरी बीबी वर्सेस दामोदरदास घोष। कौन सी बीबी? मोहिरी बीबी। किसकी बीबी? मोहिरी बीबी वर्सेस दामोदरदास घोष। बढ़िया केस है। एक माइनर होता है, एक माइनर होता है, ठीक है, ठीक है, माइनर होता है, कौन होता है? माइनर, ठीक है। वो पैसे उधार मांगता है माइनर, दामोदर घोष एक माइनर होता है, पैसे मांगता है, उसको दे देता है उधार, ठीक है, वो दे देता है उधार। माइनर कुछ गिरवी रखता है लेकिन उसको एनफोर्स नहीं कराता। जैसे मान लो मैं माइनर हूं, मैं चाचा के पास गया, चाचा बीस हजार दो आपको लौटाता हूं बाद में, चाचा ने बीस हजार दे दिए। मैं कहा ये चीज आपकी हुई, मेरी ये जो जमीन है आपकी, बाद में ले लियो। अब ना अंकल को बीस हजार दिया, ना जमीन दिया, ना कुछ दिया। क्या अंकल मेरे पे केस करें, कुछ उखाड़ सकते हैं मेरा? भैया माइनर का कुछ नहीं उखाड़ सकते, माइनर कोर्ट का बच्चा है। कोर्ट माइनर को बोलता है मेरा बच्चा है तू, क्या बोलता है? मेरा बच्चा है तू, तेरे साथ कुछ गलत होने नहीं दूंगा। साले जिसने तेरे साथ कॉन्ट्रैक्ट किया, अरे भाई माइनर मतलब तुम सत्रह के हो ना, लोन मांग लो किसी से, लोन मांग लो, आज जाओ लोन ले लो किसी से दो लाख का, वापस नहीं लौटा है, सामने वाला तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। ज्यादा से ज्यादा क्या हो सकता है वो बताऊंगा आगे, ज्यादा से ज्यादा क्या हो सकता है वो आगे बताऊंगा। लेकिन हाँ, minors agreement is what? Void. कौन है यहां पे माइनर? जाओ आज रिश्तेदारों के पास, किसी से पांच, किसी से दस, किसी से पंद्रह, जिसकी जितनी से इसकी औकात हो मांगो उधार, और मत देना किसी को। हाँ मेरे से लूं क्या बोलता है, तेरे को कुछ और दूंगा, मतलब मेरा प्यार दूंगा तेरे को पगले। अभी ध्यान देना, आ जाओ। So minors agreement is what? Void agreement. फिर चलो, minors agreement is void agreement. Very good, याद रखना इस बात को। अच्छा ए ध्यान दो प्लीज, क्या माइनर के बेनिफिट के लिए कॉन्ट्रैक्ट हो सकते हैं? अरे बोलो, क्या माइनर के बेनिफिट के लिए कॉन्ट्रैक्ट हो सकते हैं? यस बिल्कुल, माइनर के बेनिफिट के लिए जितने कॉन्ट्रैक्ट बने उतने बन सकते हैं। अच्छा क्या माइनर अपनी माइनॉरिटी प्लीड कर सकता है? माइनर मान लो सिर्फ एग्जांपल एक सोलह साल का बच्चा है, वो एक अंकल के पास गया, अंकल को कहता है अंकल मैं अठारह का हो गया हूं आज। अंकल कहते हैं वाह अंकल लोन चाहिए। बोले तू अठारह का हो गया ना? माइनर ने कहा I am major uncle, एक लाख का लोन दो। अंकल ने कट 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 गड्डी निकाले, पांच सौ के नोट दे दिए एक लाख के। माइनर ने पैसा लिया, माइनर ऐसा नोट दिखाते हुए अंकल को, मैं तो माइनर हूं अंकल, और भाग गया। क्या हो गया? भाग गया। पहले क्या बोला, मैं अठारह का हूं, अंकल से एक लाख रुपए लिया, गड्डी लिया, ठीक है, माइनर हूं अंकल बोल के भाग गया। क्या अंकल उस माइनर का कुछ उखाड़ सकते हैं? बताइए जी। अरे लॉ कहता है साला, देखो माइनर के लिए क्या लॉ बना है, minor can plead his minority, मतलब माइनर अपनी माइनॉरिटी भी प्लीड कर सकता है, मतलब वो बोल सकता है मैं मेजर हूं, और बोल के झूठ बोल के भी पैसा ले गया तो तुम उसका कुछ नहीं उखाड़ पाओगे। तुम्हें चेक कर लेना चाहिए वो माइनर है कि मेजर है। वो तुम्हारी गलती है, तुमने चेक नहीं किया। उसने झूठ बोला था साले ने, फॉल्स झूठ बोला था, ठीक है। He is not stop from doing so even when he enter into contract by false representation of his age. अपने उसने अपनी झूठी एज बताया था तो भी हम माइनर का कुछ नहीं उखाड़ पाएंगे। उसने झूठी एज बताया था तो भी हम माइनर का कुछ उखाड़ नहीं पाएंगे। याद रखना बेटा, याद रखना, हम कुछ नहीं उखाड़ पाएंगे, याद रखना, है ना। सो याद रखना, अगर उसने एज झूठी बताया तो भी भैया याद रखना वो अग्रीमेंट वॉइड ही है, वैलिड नहीं हो जाएगा वो। उसने झूठी एज बताया तो तुम कोर्ट में केस उस पर तब भी नहीं कर पाओगे। बोलो तब भी केस कर पाओगे क्या राजा? नहीं, बिल्कुल नहीं कर पाओगे, बिल्कुल नहीं कर पाओगे। बोलो यस और नो, ठीक है। अरे बोलो हाँ या ना। अच्छा, क्या माइनर की गलती के लिए उसके पेरेंट्स लायबल होंगे? माइनर ने किससे लोन लिया, अब वो नहीं लौटा रहा है, तो क्या माँ बाप लौटाएंगे? तो बिल्कुल माँ बाप गार्जियन बिल्कुल भी माइनर के लिए लायबल नहीं होंगे, सिर्फ एक ही शर्त पे लायबल होंगे, जब माइनर उनका एजेंट था। जब माइनर कौन था? उनका एजेंट। या तो वैसे मान लो कोई माइनर है, उसने लोन लिया, तो क्या माँ बाप लायबल होंगे? तो माँ बाप लायबल नहीं होंगे। माँ बाप एक ही शर्त पे लायबल होंगे, जब बेटा उनका एजेंट था। कौन था बाबू? एजेंट। बोलो यस और नो बेटा। अरे बोलो हाँ या ना। अच्छा मान लो दो लोगों ने मिलकर लोन लिया, एक माइनर एक मेजर, तो कौन लायबल होगा? दोनों लायबल नहीं होंगे कि सिर्फ माइनर कि सिर्फ मेजर? सिर्फ मेजर लायबल होगा, माइनर तो बच गया, माइनर तो बच गया। कितने फायदे हैं भाई, तुमने तो अपनी माइनॉरिटी यूं ही गंवा दी, पढ़ा ही नहीं था इतना। बताओ क्या है ये, अठारह के हो गए, बताओ दुख होना चाहिए तुम्हारे को, क्या ही कर सकते हैं हम। तो बताओ माइनर और मेजर दोनों ने मिलकर कॉन्ट्रैक्ट किया, लायबल कौन होगा, माइनर की मेजर की दोनों? ओनली मेजर लायबल होगा। ओनली कौन लायबल होगा? मेजर। अच्छा कहना माइनर भी पार्टनर, क्राइम करने पे लायबल होते हैं, क्राइम करने पे माइनर को भेजते हैं, भेजते हैं बाल सुधारो। कहां सुधारो भेजते हैं? बाल सुधारो। वर्ड में बाल सुधारो। <laughs> सुबह एक अलग से उनके लिए कोर्ट्स हैं, ठीक है, और अलग से उनके लिए बनाए हुए जगह, सुबह उठाएंगे उसको अच्छा बनाने की कोशिश करते हैं। जो माइनर बच्चे बिगड़ जाते हैं ना, मर्डर वर्डर कर दिए बच्चों ने, तो उनको फिर अच्छी जगह भेजते हैं बाल सुधारो, जहां पे उनको उठाएंगे सुबह, गाय का गोबर साफ करवाएंगे, सब करवाएंगे, अच्छी आदतें सिखवाएंगे, योगा करवाएंगे, सही गुण दिए जाएंगे माइनर को, और अच्छी चीजें सिखाई जाएगी। ऐसे होता है भाई। क्या फायदा मेजर होने के बाद ये सब पढ़ने का, अपने बच्चों को बताना ना बेटा। चलो आइए अभी ध्यान देना। हाँ जी, ये याद रहेगा ना बच्चा, हाँ या ना? ओए ध्यान दो, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यही एग्जाम में आता है, सबसे इंपॉर्टेंट। क्या ना, माइनर भी partner, minor can be a partner for the benefits, minor can be a partner for the benefit. ये तो पढ़ा था ना तुमने, minor can be a partner for the benefit. अच्छा अब सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो एग्जाम में आता है, क्या माइनर को नेसेसरीज सप्लाई कर सकते हैं?
नेसेसरीज का मतलब क्या? नेसेसरीज की मीनिंग सबके लिए एक ही है कि अलग अलग? नेसेसरीज की मीनिंग सबके लिए अलग अलग है। आपके स्टेटस ऑफ लाइफ पे डिपेंड करता है आपकी नेसेसरी क्या है। पता है खुश कौन है? खुश कौन है? मैं खुश हूं, वो तो हूं, तुम्हारे साथ जो जुड़ा। अभी ध्यान, अभी ध्यान देना हो। नेसेसरी क्या होती है? नेसेसरी कपड़े नेसेसरी हैं, कपड़े नेसेसरी हैं। बेचारे अंधे के लिए चश्मा, अंधे के लिए मतलब मेरे जैसे अंधे जिनको आधा अधूरा दिखता है, मेरे को पास का पूरा दिखता है, दूर का कम दिखता है, पास का एक नंबर दिखता है, दूर का ना थोड़ा कमजोर है। चश्मा क्या करें? सौमिल सर ने तो ऑपरेशन करा लिया, तो उनको भी पहले चश्मा था, उन्होंने आंख का ऑपरेशन करा लिया, चश्मा जिंदगी भर हट गया उनका। मैंने, मेरे को डर लगा भाई उसमें अंधे हो गए तो रिस्क कौन ले भाई, आंख में कौन ऑपरेशन करवाएगा? मैं तो, मैं कहा नहीं चश्मा पहन लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। क्यों भाई, सही बात है क्या गलत बात है कि सही बात है? चलो आप बोल ही रहे हो तो मान लेते हैं सही बात है। अब सुनो मेरी बात ध्यान से, नेसेसरी क्या है? सबके लिए एक है अलग अलग है? घर नेसेसरी में आएगा? अच्छा चोट लग गई, डॉक्टर के पास जाना है, नेसेसरी है, मैं आएगा, बिल्कुल आएगा, बिल्कुल आएगा। खाना नेसेसरी में आएगा, खाना। दारू, दारू नेसेसरी में आएगी नहीं आएगी? सुट्टा, सुट्टा जिनको सुबह सुबह प्रेशर नहीं लग रहा उनके लिए सुट्टा नेसेसरी है कि नहीं है बताओ? कई ऐसे हैं जिनको सुबह प्रेशर ही सुट्टे से आता है, वो बाथरूम में जाते हैं सुट्टा लेके। हाँ ऐसे कई सुट्टा चाहिए। हमारा एक दोस्त था, सुबह चार बजे सुट्टा लेके आए, चार मतलब ऐसे सुबह सुबह गए थे सुट्टा ढूंढने उसके लिए, रेलवे स्टेशन से मिला, फूकता था वो। क्या ही करें, कई लोग को रहता है बचपन से आदत रहती है, कई बिगड़ जाते हैं ग्यारहवीं से, कई बैठे हैं यहाँ पे भी मालबरो वाले, हाँ सब पता है मेरे को, आई आई या एनीवे अभी ध्यान देना भाई, ओ बड़ी सभी लोग ध्यान दो। So now necessary depends on a person to person. एक रईस की नेसेसरी अलग है, गरीब की नेसेसरी अलग है। तो अगर आपने माइनर को नेसेसरी सप्लाई किया, बेसिक नेसेसरी है रोटी कपड़ा मकान। बेसिक नेसेसरी क्या है? रोटी कपड़ा मकान और एजुकेशन, ठीक है। लड़की की शादी को भी नेसेसरी माना गया। लौंडो तुम बाढ़ में जाओ, मतलब मैं भी, मेरी तो हो गई है खैर, ठीक है। लड़की की शादी को भी क्या माना गया है? नेसेसरी, नेसेसरी माना गया। मैं, मैं नहीं बोल रहा हूँ, लॉ बोल रही है, उनको वहां पर झगड़ो जिनने लिखा है, मैं क्या करूं, नोट्स मेरे हैं लेकिन बोल आईसीएसआई के हैं, ठीक है। अभी ध्यान देना भाई। सो नाउ लड़की की शादी को भी क्या माना गया है?
नेसेसरी माना गया है। वो ये एक्चुअली ना पुराने जमाने में क्या होता था, अभी भी कई जगह होता है, दहेज की जो परंपरा है ना बड़ी खराब है। देखो कई लौंडे के माँ बाप ऐसे रहते हैं जो मांग पे हैं, हमें ये भी चाहिए, हमें वो भी चाहिए। भाई बेटी आ रही है तुम्हारे घर, और भी चीजें चाहिए तुम्हारे को, बताओ। प्यार मोहब्बत से दे रहा है कोई बाप अपनी बेटी को तो चाहिए, चलेगा ना, क्या दिक्कत है। मतलब मेरे को जैसे अब उन्होंने मान लो से फॉर एग्जाम्पल दस लाख आए, कितने आए? दस लाख, दस लाख आए बोलता हूँ, दस लाख का गोल्ड दिया किसको? मिताली को दिया, तो उसी का है ना, मैं थोड़ी उसके मंगलसूत्र डाल के घूमूंगा, मेरे को बताओ मैं डालूंगा उसके कड़े मैं पहन के घूमूंगा, बताओ। वो तो उसको दिया उसके माँ बाप ने गिफ्ट, हमने मांगा भी नहीं था। अब मान लो वो अपने, अभी मेरा जो घर का इनॉग्रेशन हुआ उसकी मम्मी ने टीवी गिफ्ट किया, अब मैं थोड़ा बहुत देखता हूँ, बाकी तो वही देखती है। अरे यस और नो भाई, सही बात है नहीं है? अब कार आई तो कौन घूमेगा उस पर? उनकी बेटी घूमेगी, यस और नो। लेकिन दहेज नहीं लेना चाहिए। अरे यार सीरियसली यार, दहेज नहीं लेना चाहिए। जो स्व, हाँ देखो दहेज क्या होता है मैं बता रहा हूँ, जो लौंडे मांगते हैं कि हमें वो चाहिए, वो दहेज है। जो प्यार से गिफ्ट देते हैं लड़की घर वाले, वो उसी को दे रहे हैं, तुमको थोड़ी कुछ मिल रहा है उसमें, उसको दे रहे हैं। अब उसमें मेरे को, मेरे को लगता है उसमें आपत्ति भी नहीं जतानी चाहिए, अपनी बेटी को कुछ गिफ्ट कर रहे हैं तो करने देना। अब मेरी, मैं सच बताता हूँ हकीकत, मेरी जो अभी जो मिताली है उसके पापा की बहुत सारी प्रॉपर्टी है। मैं कहता हूँ तेरे को क्या मिलेगा इसमें, ऐसी मजाक मस्ती हूँ, कहती है मैं कुछ भी नहीं लूंगी, सारा मेरे भाई को दूंगी। कहती है सब, जो उनका मुंबई में घर है वो भी भाई को, पुणे में घर है वो भी भाई को, नागपुर में प्रॉपर्टीज है, पुणे में प्रॉपर्टीज है, सब भाई को, मैं कुछ नहीं लेने वाली हूँ। मैं उसको बताया कि एज पर लॉ तेरा भी इक्वल राइट है, लेकिन वो कह रही है मैं नहीं लूंगी, वो कह रही है मैं नहीं लूंगी। मैं कहा ठीक है, अभी क्या कर सकते हैं बताओ, क्या ही कर सकते हैं अभी, देखो ऐसी बात है। एनीवे बट नेसेसरी क्या है सबके लिए, क्या है अलग अलग। अब ध्यान से सुनना, अगर आपने माइनर को नेसेसरी दियो, बोलो क्या दियो आपने माइनर को, ठीक है, अगर आपने माइनर को क्या दियो जल्दी बताओ, नेसेसरी दियो, फिर से बताओ माइनर को क्या दियो, नेसेसरी, तो वसूल सकते हो। सिर्फ एक ही चीज है जिसमें माइनर से वसूला जा सकता है, वो है नेसेसरी। अगर आप माइनर को नेसेसरी प्रोवाइड करते हो, रोटी कपड़ा मकान डॉक्टर की फीस स्कूल का एजुकेशन, तो वसूल सकते हैं। कहां से वसूलेंगे, कहां से वसूलेंगे? माइनर के पास नहीं हुआ तो कहां से वसूलेंगे? जैसे उसकी मान लो कोई घर का रेंट है, एजुकेशन है, कहां से वसूलेंगे, कहां से वसूलेंगे? तो उसकी प्रॉपर्टी से वसूलेंगे। जो भी उसके पास प्रॉपर्टी होगी, कोई मोबाइल फोन है तो वो ले लो, गाड़ी है तो वो ले लो। भाई आप माइनर को नेसेसरी देते हो तो वसूल सकते हो, कहां से? उसकी प्रॉपर्टी से। फिर चलो कहां से वसूल सकते हो बेटा? उसकी प्रॉपर्टी से। तो याद रखना माइनर, याद रखना पर्सनली लायबल तो नहीं है नेसेसरीज के लिए, लेकिन हिज प्रॉपर्टी इज लायबल, उसकी प्रॉपर्टी लायबल है। बोलो क्या लायबल है उसकी? प्रॉपर्टी। फिर चलो क्या लायबल है उसकी? प्रॉपर्टी। फिर चलो क्या लायबल है बेटा उसकी? तो माइनर को आपने नेसेसरी सप्लाई की है तो कहां से वसूलोगे जल्दी बताओ, कहां से वसूलोगे राजा? उसकी प्रॉपर्टी से। फिर चलो कहां से वसूलोगे? उसकी प्रॉपर्टी से। बोलो यस और नो, बोलो हाँ या ना।
याद रहेगा? बोलो यस और नो। ठीक है, अरे बोलो यस और नो। अच्छा, माइनर एक स्टूडेंट था, उसने 11 फैंसी कोट लिए। कितने कोट? 11 फैंसी कोट लिए, है ना, जबकि उसके पास ऑलरेडी अच्छे पैसे खारे क्लोथ्स थे। अब पैसे नहीं दिया माइनर ने, क्या वसूल सकते हैं? तो माना गया कि एक भी सिंगल कोट भी नेसेसरी नहीं थी, उसके पास ऑलरेडी कपड़े थे। माना गया एक भी सिंगल कोट नेसेसरी नहीं था, तो नहीं वसूल सकते पैसे। हाँ हाँ हाँ, गए पैसे। वाह माइनर। हाँ, अब लॉ है भाई, ये लॉ अजीब है, अजीब है, अजीब है, जैसा भी है लॉ है। क्या कहता है लॉ? माइनर मेरा बच्चा है तू, क्या बोलता है? माइनर मेरा, माइनर ने कुछ भी किया, ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट कर दिया, तुम कुछ नहीं उखाड़ सकते उसका। मतलब कोई 17 साल का बच्चा यूनिक में एडमिशन किया, लगाया, पूरा पढ़ लिया, फीस नहीं दिया, क्या वसूल सकते हैं? यस, क्योंकि एजुकेशन इज अ नेसेसरी। खुश मत हो ज्यादा, बट ठीक है, education is a necessary. Education किसमें आएगा? नेसेसरी में। Education will come under necessary. Doctor की चीजें नेसेसरी में आएगी, समझ रहे हैं? क्या नेसेसरी है क्या नहीं है वो अगेन कोर्ट के एक बहुत ही डिस्प्यूटेबल क्वेश्चन हो सकता है, वो कोर्ट पे छोड़ा है हमने कि कोर्ट बताइए क्या नेसेसरी है क्या नेसेसरी नहीं है। अच्छा, क्या ना माइनर भी अ शेयर होल्डर, क्या ना माइनर भी अ शेयर होल्डर, क्या ना माइनर भी अ शेयर होल्डर गाइस, क्या ना माइनर भी अ शेयर होल्डर गाइस, क्या ना माइनर भी अ शेयर होल्डर, क्या ना माइनर भी अ शेयर होल्डर, जल्दी बताइए। हाँ, क्या ना माइनर भी अ शेयर होल्डर? तो answer is minor can be a share holder if shares are fully paid up. If shares are fully paid up, अगर शेयर्स फुल्ली पेड अप हैं तो yes minor can be a member, minor can be a member if shares are what? Fully paid up. अब एक क्वेश्चन है आप लोगों से मेरा, ठीक है, देखते हैं आप में से कौन आंसर देगा। मान लो गाइस माइनर झूठ बोल के कि एज ज्यादा है, पैस गाड़ी ले गया, गाड़ी मेरी गाड़ी ले गया, झूठ बोल के 18 की एज है, गाड़ी ले गया और नहीं दिया पैसे, तो ज्यादा से ज्यादा मैं माइनर का क्या उखाड़ सकता हूं? तो कोर्ट ये कहता है कि वैसे तो तुम माइनर का कुछ नहीं उखाड़ सकते, लेकिन हाँ on a good faith, good faith तो कि तुम गुड फेथ में थे, एक, एक सही निर्णय ये होगा, कोर्ट कहता है कि मैं तुम्हें बाइक वापस दिलाऊं, लेकिन वो तभी हो पाएगा जब माइनर के पास गाड़ी है। अगर उसने वो गाड़ी बेच दिया फिर मैं कुछ नहीं कर सकता, बोला। ये हकीकत है, कोर्ट के जजमेंट्स हैं, मैं मजाक नहीं कर रहा तुमको। कोर्ट कहता है भाई माइनर मान लो से फॉर एग्जांपल झूठ बोल के तुमसे गाड़ी ले गया, ठीक है, झूठ बोल के क्या ले गया तुम्हारे से? गाड़ी ले गया तुम्हारे से झूठ बोल के, और झूठ क्या बोला था कि 18 की एज है, तुमने गाड़ी दे दी, उसने पैसे नहीं लौटाया। ज्यादा से ज्यादा क्या कर सकती है कोर्ट हेल्प की गाड़ी रिस्टोर करवा सकती है अगर गाड़ी अवेलेबल होगी माइनर के पास तो, और अगर वो उसने बेच दिया फिर तो राम नाम सत्य, कुछ नहीं हो सकता भाई। अरे यस और नो, अरे हाँ या ना? तो भाई याद रखना ये बातें जो हमने करी है, आगे कल इसकी बातों को कंटिन्यू करेंगे। आज कौन सी डे है?
ट्यूसडे है। अगले वीक हम लोग ट्रिप चल रहे हैं, सच में भगवान कसम चल रहे हैं, अब्बड़ सर की कसम अगले हफ्ते चल रहे हैं। बस अभी तक तो यही प्लान है कि अगले हफ्ते चल रहे हैं। तो मैं बताऊं कहाँ चल रहे हैं, कौन सी तारीख को? अगले समझो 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 अगले फ्राइडे को चलते हैं, थर्टी को वाटर पार्क जा रहे हैं अपन। ऑनलाइन वालों आर ऑनलाइन वाले मोस्ट वेलकम है, मोस्ट कैसे वेलकम है, मोस्ट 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 वेलकम है, ठीक है। सो, उसका क्या है क्या है सब कल बताता हूं मैं कैसे करना है, ठीक है, क्या सिनेरियो है। So yes, thank you so much, आज के लिए डन करते हैं, ठीक है बेटा। हैंड रिटन नोट्स मिल जाएंगे द निक, डोंट वरी। हाँ जी, तो आज के लिए डन करते हैं। गाना सुनोगे? गाना सुनाते हैं, रुको, कौन सा गाना सुनोगे बताओ? अरे सुनो यार गाना यार, तुम भी क्या यार। हाँ क्या बेटा, बच्चे कह रहे हैं एक अजनबी हसीना से सुनाओ। चलो सुना देते हैं वही वाला। अब तुम इतना फोर्स कर रहे हो तो ठीक है, अब तुम इतना फोर्स कर ही रहे हो तो क्या करें। जूही बेटा ऑफिस में बात कर। सुनिए, एक अजनबी हसीना से यूं मुलाकात हो गई, फिर क्या हुआ ये ना पूछो, कुछ ऐसी बात हो गई, वो अचानक आ गई यूं नजर के सामने, जैसे निकल आया घटा से चांद, चेहरे पे जुल्फें बिखरी हुई सी, दिन में रात हो गई, एक अजनबी हसीना से यूं मुलाकात हो गई, फिर क्या हुआ ये ना पूछो, कुछ ऐसी बात हो गई, जाने मन जाने जिगर, होता मैं शायर अगर, कहता गजल तेरी अदाओं पे, मैंने ये कहा तो मुझसे खफा वो जाने हयात हो गई। एक अजनबी हसीना से यूं मुलाकात हो गई। चलो bye, tata, take care, love you, thank you so much दोस्तों, बाय। एक अजनबी चुड़ैल से मुलाकात हो गई, फिर क्या हुआ ये ना पूछो, वो मुझे धोखा देकर कहाँ गई। EBCL के नोट्स दिखा, EBCL के नोट्स मैं ग्रुप में सेंड कर रहा हूँ, पूरा कंटेंट से मैं आज करवा देता हूँ, ठीक है। Love you so much, bye. Comment जरूर करना, कमेंट नहीं कर रहे हो तुम लोग, कल नहीं किए थे, कमेंट करो, लाइक करो, और love you too, love you, bye, take care, will miss you, miss me too, bye bye.